आचार्य जी, ईश्वर कौन है और उसने इस संसार की रचना क्यों की?
ठीक है, बैठो। तो ये बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है हुँ? क्योंकि सत्य में या ब्रह्म में हमारी कोई रुचि हो ना हो, लेकिन ईश्वर में सबकी रुचि होती है। और धर्म का संबंध ही ज़्यादातर ईश्वर से जोड़कर देखा जाता है है ना? ठीक। ईश्वर माने क्या? सबसे पहले तो जो ईश्वर की आम परिभाषा है कि ईश्वर वो जिसने सृष्टि की रचना की, ईश्वर वो जिसने सृष्टि की रचना की। जैसे ही आप कहेंगे कि एक रचित वस्तु है सृष्टि, एक चीज है सृष्टि, वैसे ही वेदांत आपसे तत्काल क्या पूछेगा? किसके लिए है सृष्टि? ठीक है ना? तो आप कहेंगे सृष्टि तो है ही क्योंकि मैं उसका अनुभव कर पाता हूँ, मेरी देह है, मैं अनुभव कर रहा हूँ ना। और देह अगर एक कुर्सी पर बैठी है तो कुर्सी भी है, कुर्सी मंच पर रखी है तो मंच भी है, फिर धरती है, और धरती है तो फिर पूरी की पूरी सौरमंडल है, नक्षत्र हैं, आकाशगंगाएं हैं, समूचा ब्रह्मांड है, सब कुछ है फिर तो। तो ईश्वर का संबंध फिर सीधे सीधे हो गया, ये जो देख रहा है सृष्टि को और जो दिख रही है सृष्टि, इन दोनों से, ठीक है ना? क्योंकि जब हम ईश्वर का पारिभाषिक गुण ही ये बता रहे हैं कि वो है सृष्टि का रचनाकार, तो हमें देखना पड़ेगा कि सृष्टि माने क्या। सृष्टि माने ये दो, एक देखने वाला और एक दिखाई देने वाला दृश्य। अब ये जो देखने वाला और दिखने वाला है, इन्हीं दोनों के लिए एक संयुक्त नाम होता है प्रकृति। प्रकृति माने यही दो, दृष्टा और दृश्य, अनुभोक्ता और भोग्य विषय। इन दोनों के लिए एक नाम है प्रकृति। अब प्रकृति में जो एकमात्र नियम चलता है वो चलता है कारणता का, कॉजेशन का। ऐसे कि गेंद ऊपर जाती है तो नीचे आती है, नीचे यूं ही नहीं आ गई, पहले ऊपर गई थी इसलिए नीचे आ रही है। ठीक है, मेज पर हाथ मारूंगा तो आवाज होगी, आवाज यूं ही नहीं हो गई, उसके पीछे एक कारण था। तो प्रकृति का संचालक कोई नहीं है, प्रकृति को चलाने वाला कोई नहीं है। प्रकृति को चलाने वाला तो बस कर्मफल का नियम है, कारणता, उसके अलावा कुछ नहीं है जो प्रकृति को चलाता हो। और हम कहते हैं ईश्वर प्रकृति को रचता है और चलाता है। जहां तक रचने की बात है, कोई वस्तु है नहीं जिसे रचा गया हो, एक प्रक्षेपित छवि है जिसके मूल में दृष्टा बैठा हुआ है। तो अगर आप बिल्कुल खरी बात कहना चाहेंगे तो आप कहेंगे कि जो ये दृश्य सृष्टि है, इसको रचने वाला तो दृष्टा ही है। तो रचनाकार का किस्सा तो यहीं खत्म हो गया। आपने रचा है और इसी कारण सबके जगत अलग-अलग होते हैं, दोनों तरीके से अलग होते हैं, तथ्य के तरीके से भी और अर्थ के तरीके से भी। अगर किसी एक ने ही रचा होता तो एक ही चीज होती ना जो रचित है, पर नहीं, सबके जगत अलग-अलग होते हैं। हम अभी बात कर रहे थे कल ही कि मैं जो कह रहा हूं, मैं आपसे कहूं कि लिखिएगा कि मैंने क्या कहा, तो आप सब अलग-अलग बातें लिखेंगे। और इतना ही नहीं, अगर अभी यहाँ पर मनुष्यों के अलावा अन्य प्रजाति के जीव ले आए जाएं तो उन्होंने तथ्य के तौर पर भी बहुत कुछ ऐसा सुना होगा जो आपने नहीं सुना। तो जगत सबके अलग अलग होते हैं। पहली बात तो ये कि अगर यहाँ पर दूसरे जीव हों तो उनके तथ्य ही दूसरे होंगे, और अगर दूसरे नहीं भी जीव हैं, सिर्फ एक ही प्रजाति, मनुष्य प्रजाति के जीव भी यहाँ बैठे हैं, तो मैं जो बात कह रहा हूं उसके अर्थ सबने अलग अलग निकाले होंगे। तो हम अपने अनुसार, जैसे हम बने बैठे, हम अपने अनुसार तथ्य और अर्थ दोनों की रचना करते हैं। इसमें ईश्वर का क्या काम? आपका जगत तो आपके द्वारा रचित है, ईश्वर ने कहाँ रचा है? आप बदल जाते हो, आपका जगत बदल जाता है कि नहीं बदल जाता है? आपको अभी कुछ ऐसी सूचना दे दी जाए जो आपको बिल्कुल पता ही नहीं है, एक क्षण में आपकी दुनिया बदल जाएगी। बताइए ईश्वर ने रची है क्या? आपको कुछ नई सूचना मिल गई, आप ही बदल गए, आपकी पूरी दुनिया बदल जाती है। तो ईश्वर नहीं रचनाकार है, रचनाकार तो अहंकार है। कोई पूछे कि दुनिया किसने रची है तो कहिए अहंकार ने रची है, अहंता ने रची है। इसमें ईश्वर का काम नहीं है। और न ईश्वर इस दुनिया का संचालक है। संचालक तो कार्यकारण का नियम है। गाड़ी आगे कैसे बढ़ रही है, ईश्वर नहीं बढ़ा रहा, बढ़ाने वाला बढ़ा रहा। और बढ़ाने वाला माने जो करता है वो अहंकार है। अहंकार दो काम करता है ना, एक प्रक्षेपण और दूसरा कर्तृत्व। अहंकार के हम यही दो गुण सदा देखते हैं ना, एक वो प्रक्षेपक है और दूसरा वो करता है। अब जिन्होंने समझा है, ज्ञानियों ने, ऋषियों ने, उन्होंने ये दोनों काम तो अहंकार के जिम्मे डाले हैं, प्रक्षेपण भी और कर्तृत्व भी। तो बनाने वाला भी कौन है? अहंकार। और चलाने वाला भी कौन है? लेकिन जो नहीं समझते वो कह देते हैं कि ईश्वर ने बनाया और ईश्वर ने चलाया। न ईश्वर ने बनाया न ईश्वर ने चलाया, बनाने वाला भी अहंकार है, चलाने वाला भी अहंकार है। तो जहां तक निरअहंकार माने सत्य की बात है, वहां फिर क्या है, वो क्या करता है साहब? वहां न कुछ बना है न कुछ चला है। वहां तो जो है वो अटल, अचल, अडिग, मौन, पूर्ण है।
वहाँ रचना का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता, क्योंकि अनंत कुछ रच नहीं सकता अपने अतिरिक्त, और अपने जैसा ही वो कुछ रचेगा तो वो अनंत में ही समाया हुआ होगा। अनंत का अर्थ समझते हैं? अनंत माने जिसमें दूसरे की गुंजाइश हो ही नहीं। ऐसा रचनाकार जिसके पास रचने की भी गुंजाइश नहीं है, क्योंकि रचना भी रचनाकार से भिन्न हो जाती। तो सत्य न तो कुछ रचता है, न ही कुछ चलाता है। तो सत्य है क्या? कुछ भी नहीं करता। करता क्या है दिन भर? वहाँ न दिन है न रात है, बस बैठा रहता है। न वहाँ बैठने को कुछ है, ना खड़े होने को कुछ है। तो है क्या? चुप हो जाओ, इतने सवाल नहीं करते। सत्य का काम न बनाना है न चलाना है। पर हमारी बहुत रुचि रहती है कि बनाया किसने, चला कौन रहा है, और ईश्वर के मत्थे यही दो चीजें तो हम डालते हैं। हे सर्जनहार, हे रचनाकार, ऐसे ही तो संबोधित करते हैं ना। क्यों करते हैं, उसका मनोवैज्ञानिक कारण समझिए। हमारे लिए बड़ा जरूरी है, हमारी विवशता है मानना कि दुनिया है, क्योंकि नहीं मानेंगे कि दुनिया है तो कैसे मानेंगे कि हम हैं। और जैसे ही बात आती है अपने अंत की, और आपका अंत ही आपका सत्य है, जैसे ही बात आती है अपनी समाप्ति की, वैसे ही छक्के छूट जाते हैं हमारे। हमारे लिए एक चीज माननी बहुत जरूरी है कि हम हैं, हम हैं। ईश्वर की उत्पत्ति कहाँ से हो रही है समझिएगा। हम डरे हुए लोग हैं और हम भ्रमित लोग हैं। हमारे लिए बहुत जरूरी है मानना कि हम हैं। अहम है तो पूरी दुनिया को होना पड़ेगा। अभी आरंभ में ही कहा था ना मैंने, हम हैं तो इस कुर्सी को होना पड़ेगा, कुर्सी है तो मंच को होना पड़ेगा, मंच है तो पृथ्वी को होना पड़ेगा, पृथ्वी है तो अन्य ग्रहों को भी होना पड़ेगा, सूर्य को होना पड़ेगा, चाँद को होना पड़ेगा, फिर पूरे ब्रह्मांड को होना पड़ेगा। माने मेरे होने के लिए ये आवश्यक हो जाता है कि मैं मानूं। इसी को कहते हैं कि एक झूठ के पीछे सौ झूठ बोलने पड़ते हैं। मूल झूठ क्या है? मैं हूँ। मानेंगे नहीं कि हम हैं ही नहीं। बुद्ध समझा समझा के थक गए, अरे तुम नहीं हो बाबा, जिसको तुम अपनी हस्ती, अपना अस्तित्व कहते हो वो अनस्तित्व है। जिसको तुम कहते हो मैं हूँ, वो तुम्हारा न होना है। और जिसको तुम आत्मा बोल देते हो उसमें आत्मा जैसा कुछ नहीं हो, अहंकार मात्र। तो बुद्ध अहंकार भी नहीं बोलते, वो कहते हैं जिसको तुम आत्मा बोल रहे हो वो वास्तव में अनात्मा है। वो आए, जो उनको करना था करा उन्होंने, कई दशकों तक बोलते रहे। फिर उनके पीछे बौद्ध विचारकों की और बुद्धिजीवियों की पूरी श्रृंखला चली, लेकिन हमें नहीं समझ में आता, हमें नहीं समझ में आता। हम कहते हैं मैं तो, अब मैं हूं तो पूरी दुनिया को होना पड़ेगा। और फिर बड़ा मासूम सा चेहरा बना के हम सवाल करते हैं, अच्छा जी पूरी दुनिया बनाई किसने? अच्छा जी सूरज को उगाता कौन है? चांद को घुमाता कौन है? किसी ज्ञानी के पास जाओगे वो कहेगा सूरज है कहां, तुम्हारा सूरज है तुम जानो। तो अगर कोई सच्चा उत्तर पूछ रहे हो, ये उत्तर तुम्हें अचंभित कर जाएगा, तुम स्वीकार नहीं करोगे, पर सच्चा उत्तर पूछ रहे हो कि सूरज को कौन उगाता है, तो एक ही उत्तर है, तुम ही उगाते हो, तुम्हारा अहंकार। तो सूरज को बनाया भी तुम ही ने और सूरज को चलाया भी तुम ही ने। इस समस्त ब्रह्मांड के रचयिता भी तुम हो और कर्ता धर्ता भी तुम ही हो, और यहां कोई नहीं शक्ति है। अब उसमें समस्या क्या आ जाती है? समस्या ये आ जाती है, मैं मनोवैज्ञानिक विश्लेषण कर रहा हूं कि हमारे लिए ईश्वर नाम की सत्ता आवश्यक क्यों हो जाती है। समस्या ये आ जाती है कि हम इतने बेहोश लोग ही हैं कि हमें पता ही नहीं है कि हम क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। कर हम ही रहे हैं पर हमें पता नहीं है हम क्या कर रहे हैं। जैसे कोई नशे में चूर, वो बहुत कुछ कर गया हो पर उसको पता तो है नहीं वो क्या कर रहा है। तो फिर वो सुबह उठता है अगली रात भर धुत रहने के बाद, पूछता है ये सब किया किसने? अब कोई अगर बोल दे कि तेरी करतूत है तो उसको बड़ी लाज आनी है। तो हमें फिर एक दूसरी शक्ति चाहिए होती है जिसके मत्थे हम अपनी सारी करतूतें मढ़ दें। करा हमने है, पर हमारे जिस भाग ने करा है हम उससे सर्वथा अनभिज्ञ हैं। हम अपने मन को नहीं जानते, मन की गहराइयों को नहीं जानते, हम अपने आप को बस सतह सतह पर जानते हैं। उसके नीचे नीचे हम क्या कर रहे हैं हमें अपना कुछ पता नहीं। तो वो सब कुछ जो हम ही ने करा है हम उसकी जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं होते। हम कहते हैं मैंने नहीं करा, किसी और ने करा होगा। अब किसने करा? पड़ोसी ने करा, पड़ोसी भी मना कर देगा। चाचा ने करा होगा, वो भी मना कर देंगे। तो चची ने करा, चची तन्ना गई है, मैंने तो नहीं करा। तो किसने करा, किसने करा? तो किसी ऐसे की बात करनी बहुत जरूरी है जो बेचारा आ ही नहीं सकता अपनी सफाई देने। किसी ऐसे की कल्पना करनी बहुत जरूरी है जो कभी आके बोल ही ना सकता हो कि माफ करिएगा जज साहब, मैं बेगुनाह हूं, ये मेरे ऊपर मनगढ़ंत आरोप डाले जा रहे हैं। तो हमने ऐसे एक चरित्र की रचना करी और उसको क्या नाम दिया? ईश्वर। करे उसने करा।
उसने करा। एक से एक घटिया तरीके के हम काम करते हैं ज़िंदगी में। और घटिया माने यही नहीं जानबूझ के करे, बेहोशी में करे। और जब परिणाम आता है तो कहते जैसी ईश्वर की मर्ज़ी। हम्म जैसी ईश्वर की मर्ज़ी। ओ my God, oh my God. ये सारे वक्तव्य हमारी बेहोशी के प्रतीक हैं। सब तुम खुद कर रहे हो, लेकिन ज़िम्मेदारी लेना नहीं चाहते, ले सकते ही नहीं क्योंकि पता ही नहीं है कि खुद कर रहे हैं। उतना गहरा आत्मज्ञान हमें होता ही नहीं कि हम कह सकें कि हम ही कर रहे हैं। तो फिर स्वयं से अलग एक शक्ति की हम कल्पना करते हैं कि कोई तो शक्ति है ना जो समूचे ब्रह्मांड को चला रही है। आप जाइएगा ऋषि उद्दालक के पास या अष्टावक्र के पास, वो मुस्कुरा के कहेंगे तुम चला रहे हो, और आपको यकीन ही नहीं आएगा। आप कहेंगे माने क्या बोल रहे हो, इतना बड़ा सूरज है उसको मैं चलाता हूं। देखिए पागल हो गया आदमी, कह रहा है सूरज को मैं चलाता हूं। फिर मैं छोटा सा आदमी हूं, आप बोल रहे हो ये जितने सौर मंडल हैं और आकाश गंगाएं हैं और ये सब है, मैं कर रहा हूं। धीरे से मुस्कुराएंगे ऋषि, कहेंगे हाँ बेटा तुम ही कर रहे हो, बस तुम जानते नहीं हो कि तुम कर रहे हो। तुम जानते ही होते तो तुम्हारा करना कब का थम गया होता ना। अच्छा तो सूरज को मैं चला रहा हूं और ये मेरा भाई है लखू, सूरज को ये भी चला रहा है, मैंने गाड़ी एक और ड्राइवर दो, ऐसे कैसे हो गया बताइए? ऋषि बस मुस्कुरा के इतने ही कहेंगे अभी तुम्हारा समय नहीं आया है, जब समय आ जाएगा तो ये मूढ़ता के सवाल करने बंद कर दोगे। कहेंगे नहीं नहीं आप बताइए ना, दुनिया में 800 करोड़ लोग हैं और आप कह रहे हैं सूरज को मैं चला रहा हूं, तो ये बाकी सब क्या बेरोजगार बैठे हैं? बारी बारी सबको चलाना चाहिए ना सूरज को, मैं ही क्यों चलाऊं? तो ऋषि कहेंगे तुम माने लखू का भाई नहीं, जब मैं कह रहा हूं सूरज को तुम चला रहे हो तो मैं चक्खू से बात नहीं कर रहा हूं, मैं अहम वृत्ति से बात कर रहा हूं। मैंने कहा अहम वृत्ति माने क्या मेरी ही है ना? कहे हाँ तुम्हारी ही है, पर बेटा तुम उससे परिचित नहीं हो, तुम अपने अस्तित्व की सतह पर जी रहे हो, तुम्हारे भीतर क्या है तुम कुछ नहीं जानते। हिम की बड़ी बड़ी चट्टानें होती हैं, देखी, वो टूट करके अंटार्कटिका वगैरह में होता है, जब समुद्र में आ जाती हैं तो उनका बहुत छोटा सा हिस्सा सतह पर दिखाई देता है, लगभग एक बटा नौ, एक बटा दस, दस प्रतिशत दिखाई देता है बस। टाइटैनिक उन्होंने ही डुबोया था।
कह रहे तुम अपने आप को उतना भी नहीं जानते, वहां कम से कम दस प्रतिशत तो है ना जो सतह के ऊपर है, नीचे बहुत बड़ा होता है, वो पता नहीं चलता, वो जहाज में जाके भिड़ जाता है और जहाज डूब जाता है। तुम अपने आप को सतह के नीचे उतना भी नहीं जानते। बर्फ कम से कम एक बटा दस रहती है पानी से ऊपर, तुम पानी से ऊपर एक बटा एक हजार भी नहीं हो। तुम कुछ नहीं जानते अपने बारे में, सब कुछ तुम ही कर रहे हो। नहीं, हो सकता है हम ना जानते हो अपने बारे में, देखिए हमें आपकी बात ठीक लग रही है ऋषि महोदय, लेकिन ये तो बताइए कि ये सब जो बाकी लोग हैं इनका क्या है? ऋषि फिर मुस्कुराएंगे हल्के से, कहेंगे तुम्हारे अलावा कोई है ही नहीं। अब झूम गया चक्खू, बोले ये जो है लखू ये है ही नहीं। बोल रहे ये है, ये तुम में ही है। बोले तो आपने हमें ही खास तौर पे क्यों चुना है ये बोलने के लिए कि बाकी सब नहीं है, तुम ही भर हो? नहीं, तुम्हें नहीं चुना है, चक्खू को नहीं चुना है, उस अहम वृत्ति को चुना है जो निर्वैयक्तिक है, जो कभी लखू नाम लेती है और कभी चक्खू नाम लेती है, और जो वो नाम ले लेती है उस नाम के अतिरिक्त सारे नामों को बेगाना समझने लगती है। वृत्ति एक ही है, लखू के मामले में उसका नाम है लखू और चक्खू के मामले में उसका नाम है चक्खू, एक ही वृत्ति है। लेकिन इन दोनों को लग रहा है हम दोनों अलग अलग हैं। आठ सौ करोड़ इंसानों को लग रहा है हम सब अलग अलग हैं। सब अलग अलग नहीं हो, सब एक हो। जैसे कोई विशाल जड़ हो जो जमीन के नीचे मिट्टी के अंदर सतह के समानांतर चल रही हो, और उससे कभी यहां एक अंकुर फूटता है, कभी यहां एक अंकुर फूटता है, कभी यहां एक अंकुर फूटता है। ये जितने अंकुर हैं ये सब अपने आप को एक दूसरे से पृथक जानते हैं, जानेंगे ही, वो सतह से ऊपर हैं, और सतह के ऊपर ऊपर जब वो एक दूसरे को देखते हैं तो उनको दिखाई देता है मैं अलग और तू अलग। उन्हें पता ही नहीं कि नीचे उनकी जड़ एक ही है और उस जड़ का नाम है अहम वृत्ति। वही अहम वृत्ति है जो चांद, तारे, सूरज सबको चला रही है, सबको चला रही है। उसमें ईश्वर की कोई आवश्यकता नहीं। समझ में आ रही है बात? प्रार्थना किससे कर रहे हो तुम? यहां कोई है नहीं जिससे प्रार्थना करी जा सके। तो फिर ज्ञानियों ने कहा वास्तविक प्रार्थना मात्र मौन होती है।
चुप हो जाना। ये तो छोड़ दो कि प्रार्थना में किसी दूसरे से कुछ मांगा जाता है, वास्तविक प्रार्थना में तो अपने होने को भी समाप्त कर दिया जाता है। आम आदमी प्रार्थना के नाम पर जो करता है वो प्रार्थना का विपरीत है। प्रार्थना में किसी दूसरे की हस्ती को तो छोड़िए, अपनी हस्ती को भी मिटा दिया जाता है। और आम आदमी जब प्रार्थना करता है तो कहता है सुनो तुम, मुझे ये चीज चाहिए। आपकी प्रार्थना का वक्तव्य यही होता है ना, सुनो हे ईश्वर, सुनो तुम, मुझे फलानी चीज चाहिए, मुझे फलानी कामना है। इस वक्तव्य में कितने आ गए? दो, तुम और मैं। ये क्या अनर्थ कर दिया। वास्तविक प्रार्थना में तो एक भी नहीं बचता और आपकी प्रार्थना में दो दो खड़े हो जाते हैं। समझ में आ रही है बात? हम्म, अब आगे बढ़ाते हैं बात को और। तो हम कह रहे हैं कि प्रकृति ही फिर ये जो पूरा ब्रह्मांड है उसके लिए एक नाम है। हम्म, प्रकृति ही ये जो पूरा ब्रह्मांड है उसके लिए एक नाम है। प्रकृति सत्य तो नहीं है, लेकिन प्रकृति वो है जिसमें यह जो जीव है, जीव ये पैदा होता है, हंसता है, खेलता है, खाता है, पीता है, रोता है, जीता है और मर भी जाता है। तो इस जीव के लिए तो आजीवन संपर्क रहता है प्रकृति मात्र से, ठीक। और इस जीव को अगर अपने झूठ से मुक्ति पानी है तो उसका भी रास्ता एक ही है, प्रकृति। मैं नहीं हूँ, मैं अपने आप को समझता हूँ मैं हूँ, पर मैं नहीं हूँ। ये भी अगर मुझे समझना है तो ये समझाने मुझे कोई अलौकिक शक्ति तो आएगी नहीं, ये बात भी मुझे जीवन से ही समझनी पड़ेगी। और जीवन माने प्रकृति, जीवन माने संबंध, जीवन माने वो सब जो आपको अनुभव होते हैं वही तो जीवन है। तो भारत ने इसीलिए प्रकृति की पूजा करी और उसको देवी बोला। भारत ने प्रकृति की पूजा करी ये कह करके कि मुक्तिदायिनी भी प्रकृति ही है। किस अर्थ में? कि उसको जान लो तो वो मुक्ति दे देगी, जीवन को समझ लो तो जीवन से मुक्त हो जाओगे। जिन सब लोगों से, वस्तुओं से, विषयों से तुम्हारा संबंध है, उन विषयों को जान लो, अपने संबंध को जान लो तो जीवन मुक्ति मिल जाती है। और जीवन मुक्ति ही अध्यात्म का उच्चतम आदर्श है। कुछ मूल बातें हैं, सबको पता होनी चाहिए। देखिए, भारत में, विशेषकर वेदांत में, धर्म का लक्ष्य स्वर्ग या सुख नहीं है। ये अच्छे से गांठ बांध लीजिए। धर्म और अध्यात्म इसलिए नहीं है कि उससे आपको स्वर्ग मिल जाएगा। ऐसा आदर्श बाहर बनाया गया है। अब ब्राह्मिक धाराओं में यह आदर्श चलता है कि अगर तुम इस दुनिया में अच्छी जिंदगी बिताओगे तो मरने के बाद स्वर्ग, हेवन या जन्नत पाओगे। भारत में यह सब नहीं है। अगर कोई भारतीय है, सनातनी है और स्वर्ग की बहुत बात कर रहा है तो वो फिर सनातनी है ही नहीं, वो किसी और धारा का होगा, कोई आपत्ति नहीं हमें, आप किसी भी धारा के हो सकते हैं। लेकिन अगर आपको स्वर्ग का लोभ है, आपको सुख की चाहत है, तो अपने आप को सनातनी मत कहिए, कुछ और कह दीजिए, बाकी और कोई बात नहीं। तो स्वर्ग धर्म का लक्ष्य नहीं, पहली बात। दूसरी बात, मृत्यु के बाद का मोक्ष भी धर्म का लक्ष्य नहीं। ये बात निन्यानवे प्रतिशत सनातनियों को पता ही नहीं है। मरने के बाद कोई मोक्ष वगैरह मिल जाएगा और आप पुनर्जन्म के चक्र से मुक्त हो जाएंगे, ये भी अध्यात्म का लक्ष्य नहीं है। मरने के बाद वगैरह की बात वेदांत करता ही नहीं है। वेदांत का सरोकार इस जीवन और उसके दुख, उसके बंधन से है। कह रहा है अभी जी रहे हो, अभी परेशान हो, मैं अभी की बात करूंगा, मरने की बात वगैरह की छोड़ो, इससे कोई लेना देना नहीं। तो लक्ष्य क्या है फिर अध्यात्म का? उसे कहते हैं जीवन मुक्ति। न स्वर्ग न मोक्ष, अपितु जीवन मुक्ति। जीवन मुक्ति और मोक्ष में क्या अर्थ है? मोक्ष एक अवधारणा है। मोक्ष को यदि आपको मानना है तो आपको पुनर्जन्म के सिद्धांत को मानना पड़ेगा। जीवन मुक्ति का अर्थ है अगले जन्म से कोई लेना देना नहीं, तुम जीते जी जीवन से मुक्त हो जाओ। और ये आखिरी बात है, इसके बाद कोई मोक्ष नहीं बचता, इसके बाद कोई स्वर्ग नहीं बचता। और जीवन मुक्ति के लिए कोई मान्यता नहीं चाहिए, कोई अंधविश्वास नहीं चाहिए। मोक्ष इत्यादि में विश्वास करने के लिए आपको जीवात्मा को मानना पड़ेगा, पुनर्जन्म को मानना पड़ेगा। जीवन मुक्ति के लिए कुछ नहीं मानना है। जीवन मुक्ति तो बहुत सीधी बात है। हाँ, हम जी रहे हैं बंधनों में और हमें जीना है बंधनों से मुक्त होकर, ये जीवन मुक्ति है, बस खत्म बात। उच्चतम बात जीवन मुक्ति। कौन सा स्वर्ग, वहां कौन सी अप्सराएं और कौन सी नदियां और, और जन्नत और हूरें और ये सब, वेदांत हंसता है इन सब बातों पर, कहता है अरे बच्चों को कहानियां सुना रहे हो क्या, किसके मनोरंजन की बातें बता रहे हो ये सब।
जरा बड़े हो जाएं, जरा वयस्कों की जरा मैच्योर बातें कर लें। ऋषि पूछते हैं। आमतौर पे उन्हें प्रत्युत्तर में हाँ नहीं मिलती, ज्यादातर लोगों को बच्चों के झुंझुने चाहिए। तो उनको फिर इस तरह की कल्पना चाहिए कि मरने के बाद एक जीवात्मा होती है, वो निकलती है, वो नदी पार करती है, वही सब बातें जो गरुड़ पुराण में आप पढ़ते हैं। अब गरुड़ पुराण इत्यादि का वेदांत से बिल्कुल कोई संबंध नहीं है। और यदि वैदिक धर्म वेदों पर आधारित है, यदि प्रथम प्रमाण श्रुति प्रमाण होता है, और यदि श्रुतियों को कोई स्वीकार न कर रहा हो तो उसे वैदिक कहा ही नहीं जा सकता। तो ये गरुड़ पुराण आदि सनातनी ग्रंथ माने ही नहीं जाने चाहिए, क्योंकि उनमें जो बात लिखी है वो सीधे सीधे वेदों की बात के एकदम विरुद्ध है। और सनातन धर्म में तो आखिरी बात वेद की ही चलेगी ना। अगर कोई पुराण वेद विरुद्ध बात कर रहा है तो पुराण को स्वीकारूं या वेद को स्वीकारूं, बता दीजिए। लेकिन हमारी ज्यादा रुचि गरुड़ पुराण इत्यादि में है, और उसमें यह सब है कि आत्मा ऐसे निकलती है, इतने दिन यहां पहुंचती है, फिर उसको फलाना मिलता है, फिर एक पेड़ मिलता है, फिर ये होता है, फिर वो होता है। और हिंदुओं ने क्या करा है कि वही बात पकड़ ली है और उसको पकड़ के बैठे हैं और पंडित को बुलाते हैं, और जो मर गया है उसको फिर उसके लिए कपड़े दिए जाते हैं। अब उसको कपड़े भी तो चाहिए होंगे, मर गया है तो उसको गाड़ी वाड़ी भी दी जाती है। पंडितों का बढ़िया चलता है कि साइकिल लेके आ रहे हैं, स्कूटर लेके आ रहे हैं, किसके लिए है? कहने फलाने के बाबा मर गए हैं, उनको लंबा रास्ता तय करना है, बैकुंठ पहुंचना है अंत में, तो बेटे ने स्कूटर दिए और स्कूटर मिली है पंडित जी को, पता नहीं वो कैसे पार करेंगे। जाड़े में मृत्यु हो जाए तो हीटर दिया जा रहा है, कि ऊपर तो और ठंड होती होगी। समझ में आ रही है बात? लक्ष्य क्या है? जीवन मुक्ति। तो मुक्ति के लिए इसी जीवन के अलावा और कोई साधन नहीं है। जीवन के ही अवलोकन के अलावा कोई तरीका नहीं है मुक्ति का। जिसमें फंस गए हो उसी को जानोगे तो आजाद हो पाओगे। जैसे चूहा चूहेदानी में फंस गया हो, और चूहेदानी में ही तो कोई रास्ता होगा ना बाहर निकलने का।
हम्म? कोई तीली हो सकता है टूटी पड़ी हो चूहेदानी में, हो सकता है बनाने वाले ने कोई गुप्त द्वार छोड़ दिया हो चूहेदानी में जो दिखाई नहीं देता, पर टटोलोगे परखोगे तो पता चलेगा। तो चूहेदानी से बाहर निकलने का रास्ता भी चूहेदानी से ही जाता है, ये बात तो है ना। तो बंधनों से बाहर छूटने का रास्ता भी जीवन को समझने से ही आता है, ये ठीक है। तो इसीलिए भारत ने प्रकृति की बड़ी पूजा करी और दोनों नाम दिए प्रकृति को, माया भी कहा और मुक्तिदायिनी देवी भी कहा। ये दोनों एक के ही नाम है। माया किसका नाम है? प्रकृति का ही नाम है। और मुक्तिदायिनी देवी किसका नाम है? वो भी प्रकृति का ही नाम है। ये जो पूरी शाक्त धारा है जिसमें देवी उपासना आती है, उसमें देवी दोनों तरह से पूजी जाती है। महामाया भी कहते हैं, महामाँ भी कहते हैं, जन्मदायिनी भी कहते हैं, मृत्युदायिनी भी कहते हैं और मुक्तिदायिनी भी कहते हैं। समझ में आ रही है बात? तो यदि आपको मानना ही है कि ईश्वर कुछ है तो कह दीजिए ईश्वर प्रकृति का ही एक नाम है। ईश्वर प्रकृति का ही एक नाम है, क्योंकि वो सारी बातें जो आप ईश्वर के लिए कहते हो वो सारी बातें वास्तव में लागू प्रकृति पर होती हैं। आप कहते हो ना ईश्वर क्या है, आप दो नाम देते हो, बनाने वाला और चलाने वाला। ये बनाना और चलाना, ये दोनों काम हमने कहा अहंकार के हैं, और अहंकार किसमें पाया जाता है? प्रकृति में। तो आपको अगर कहना ही है कि ईश्वर वो जो बनाता है चलाता है, तो कह दीजिए ईश्वर प्रकृति है। इससे थोड़ा आपको ढांढस बंधा रहेगा, नहीं तो लोगों को लगने लग जाता है कि ईश्वर को नहीं मानेंगे तो नास्तिक कहलाएँगे। नहीं, नास्तिक वो नहीं होता जो ईश्वर को नहीं माने। नास्तिक वो होता है जिसकी सत्य के प्रति कोई जिज्ञासा नहीं है। नास्तिकता की अपनी परिभाषा को थोड़ा ठीक करिए। जो सत्य के प्रति कोई आग्रह नहीं रखता वो होता है नास्तिक। हजार में से 999 लोग, 999 कट्टर धार्मिक लोग गहरे नास्तिक होते हैं। अगर आपको 1000 लोग मिलेंगे जो अपने आप को बोलते हो कि हम धार्मिक ही नहीं हैं, हम कट्टर धार्मिक हैं, उन 1000 लोगों में से 999 गहरे नास्तिक होंगे। पूछिए क्यों, या बता ही दीजिए क्यों। क्योंकि उनके पास मान्यताएँ, कल्पनाएँ बहुत हैं, फलानी देवी, फलाना देवता, ऐसे ईश्वर, ये भगवान, लेकिन सत्य के ले, को लेकर के उनमें कोई जिज्ञासा नहीं है। उन्हें ब्रह्म नहीं चाहिए, उन्हें स्वर्ग चाहिए।
उनकी आस्था, उनकी लॉयल्टी मुक्ति के प्रति नहीं है। अपनी परंपरा, अपनी मान्यता, अपने सुख, अपने आग्रह, अपने पूर्वाग्रह, अपने दल, अपने समुदाय, अपने संप्रदाय के प्रति है। उन्हें सत्य नहीं चाहिए। तो सब नास्तिक ही होते हैं। आस्तिक सिर्फ वो होता है जो कहता है सब हटा दो, जो कुछ मेरा है मैं सब छोड़ने को तैयार हूं, मुझे बस सत्य चाहिए। मात्र वही आस्तिक है। तो ईश्वर को मानने न मानने से आस्तिकता का कोई संबंध नहीं। आप मानते रहिए ईश्वर को, आप घोर नास्तिक हैं और बहुत संभव है कि आप गहरे आस्तिक हों, लेकिन आप कहते हो ईश्वर माने क्या, कुछ नहीं। और सच जानिएगा, आज तक जो गहरे आस्तिक हुए हैं वो सब वही रहे हैं जो ईश्वर के प्रश्न पर बस मुस्कुरा दिए हैं। वो कहते हैं हमें जो रिश्ता रखना है वो ब्रह्म से रखना है, आत्मा से रखना है, सत्य से रखना है। कभी हम उसको राम, कभी कृष्ण, कभी शिव का नाम दे देते हैं। बाकी ये सब किस्से कहानियों में हमारी कोई रुचि नहीं है। हम आस्तिक हैं। देखिए, आस्तिक शब्द में क्या है केंद्र में? अस्ति। अस्ति माने है, होना। और जो सचमुच है, मात्र प्रतीत नहीं होता कि है, बल्कि सचमुच है, उसको सत्य कहते हैं। बाकी सब वो है जो प्रतीत तो होता है कि है, भासित तो होता है कि है, है नहीं, उसको माया कहते हैं। तो आस्तिक वो है जो माया को काट कर बस उसकी पूजा करता हो, उससे प्रेम करता हो जो है, जो है, जो उसमें नहीं उलझा हुआ है, जो है नहीं, बस मन में चलता रहता है, है तो नहीं, बस मन में चलता रहता है। जो मन में उलझा हुआ है उसको ही नास्तिक कहते हैं। जो मन के उलझाव से हट करके सत्य को समर्पित है उसको आस्तिक कहते हैं। तो ईश्वर में यदि आप विश्वास नहीं करते हैं तो आप नास्तिक नहीं हो गए, और नहीं ईश्वर में विश्वास करने से आप आस्तिक हो गए। खैर हटाइए, हम जो भीतरी बड़ी नैतिक एक समस्या, चुनौती खड़ी हो जाती है कि कैसे ईश्वर को ना कर दूं, उसका एक सस्ता आपको समाधान बताई देता हूं। ईश्वर की पूजा करी जा सकती है ठीक वैसे ही जैसे देवी की पूजा करी जाती है, पर यह कह के मत करिएगा कि ईश्वर दूर बैठा कोई करता है, करतार है जो मुझे मुक्ति दिला देगा। देवी की पूजा, देवी की उपासना का अर्थ होता है प्रकृति के निकट आना। देवी माने प्रकृति, उपासना माने पास आना, प्रकृति को निकट से जानना ही देवी की उपासना है। और यदि ईश्वर माने प्रकृति तो ईश्वर की पूजा का भी फिर क्या अर्थ हुआ? जीवन को ध्यान से समझना, यह ईश्वर की पूजा है। तो आप बिल्कुल कह सकते हैं कि आप ईश्वर को मानते हैं और ईश्वर की पूजा करते हैं। बस पूजा ठीक होनी चाहिए, प्रार्थना ठीक होनी चाहिए। दोहरा के बताइए, ईश्वर की पूजा कैसे करनी है? जीवन को ध्यान से देख करके। जीवन का अवलोकन ही ईश्वर की उपासना है। और ईश्वर से प्रार्थना कैसे करनी है? मौन होकर के। पूजा करनी है जीवन को जान करके, और प्रार्थना करनी है मौन होकर के। समस्या सुलझ गई। आपको किसी से कहने की जरूरत नहीं कि आप ईश्वर को नहीं मानते। आप ईश्वर को बिल्कुल मान सकते हैं। ईश्वर माने प्रकृति। हम्म, सही ईश्वर को मानिए, कल्पना मत करिए। ईश्वर को अपने मन का कोई विषय मत बना लीजिए, ठीक है। और ध्यान रखिए, पूजा आप भले प्रकृति की कर लें, लेकिन लक्ष्य प्रकृति से परे है। चूंकि वो परे है इसीलिए उसको कहते हैं परम। पूजा आप भले ही देवी की कर लें कि ईश्वर की कर लें कि प्रकृति कर लें, एक ही बात है, लेकिन लक्ष्य न ईश्वर है, न प्रकृति है, न देवी है। लक्ष्य तो, लक्ष्य तो परम माने मुक्ति। मुक्ति। ये स्पष्ट हुआ है या अभी कुछ अटक रहा है? ईश्वर को लेके मैंने दो बातें बोली, बनाने वाला, चलाने वाला। कुतर्क मत करने लगेगा कि नहीं नहीं ईश्वर का एक काम और भी होता है, मिटाने वाला। त्रिपुटी होती है ना, ब्रह्मा विष्णु महेश, तो आपने दो ही बोला, रह गए ना अज्ञानी। ये धूर्त अपने आप को आचार्य बोलने लगा फिर से। कल भी बोल रहा था, मना कर रहा था, आज फिर बोल रहा है। देखो इसे महेश का कुछ पता नहीं, बोल रहा है दो ही काम होते हैं, एक तीसरा काम भी तो होता है, प्रलय, मिटाना। साहब वो मिटाने का काम भी वही करता है जो बनाने और चलाने का काम करता है, माने अहंकार। अहंकार स्वयं अपनी मुक्ति का चयन करता है। अहंकार मिटेगा कि नहीं मिटेगा ये फैसला भी अहंकार का ही होता है। तो मिटाने वाला भी अहंकार ही है। हम्म? वही अहंकार जब मिटाने का निर्णय ले लेता है तो वो सत्य के बहुत निकट आ जाता है। उसी को कहते हैं शिवत्व। सत्य ही शिव है, इसलिए मिटाने वाले को हम कह देते हैं कि मिटाने वाले का नाम है शिव, और कोई बात नहीं है। आ रही बात समझ में?
हाँ प्रणाम आचार्य जी। आ, अभी हम आ, आ, समझने की कोशिश कर रहे थे कि ईश्वर क्या है आ, कौन है। आ, आप कई बार कहते हैं जैसे कृष्ण पर आपने बोला है आपने शिव पर बोला है। आ, उस दौरान भी हम आ, मैं को जानने समझने की बात करते हैं। आ, लेकिन फिर ईश्वर से एक जो अगला प्रश्न है कि ईश्वर कहाँ मिलेंगे? एक है कि खुद को जान के मिलेंगे आ, मैं को समझ के मिलेंगे या मैं जब मैं का जब अंत हो जाएगा। लेकिन आपको आ, सुनने के बाद या समझने के बाद आ, मंदिर के भी आप विरोध में नहीं रहते हैं कि तो उस फिर मंदिर में जाने की क्यों ज़रूरत है?
मैं किसी चीज़ के विरोध में नहीं हूँ। मंदिर तो बड़ी पूजनीय, बड़ी प्यारी जगह हो सकती है। भाई मैं कौन हूँ? मैं अहंकार हूँ। मैं अपने ही द्वारा रची गई, अपने ही द्वारा अनुभव की गई इस दुनिया में भटक क्यों रहा हूँ? मुझे क्या चाहिए? मुझे मुक्ति चाहिए। मैं प्यासा हूँ, मुझे मुक्ति चाहिए। प्यासे को तो पानी जहाँ मिलेगा वो ले लेगा भाई। अगर मंदिर ऐसी जगह हो पाए जो प्यासे को पानी दे सकती है, तो ये प्यासा अहंकार वहाँ क्यों नहीं जाए? और मंदिर की अवधारणा यही थी। देखिए, वैदिक काल में मंदिरों का कोई सिद्धांत ही नहीं था। आप ऋग्वेद में जाएँगे तो वहाँ मंदिर जैसा कुछ है ही नहीं, ना वहाँ मंदिर है ना मूर्ति है। ये मंदिरों और मूर्तियों की बात तो बहुत बाद में शुरू होती है। और मंदिर कैसे बनेंगे, ऐसे बनेंगे, वैसे बनेंगे, ये चीज़ वेदों में पाई ही नहीं जाती। ये बहुत वेदों के एक हज़ार साल बाद और रचे गए थे आगम शास्त्र वगैरह, उनमें ये सब बातें आपको मिलती हैं। मंदिरों की आवश्यकता क्यों? जिन्होंने कहा मंदिर होने चाहिए उन्होंने तो इसीलिए कहा ना कि जो आपका एक लक्ष्य है, जो आपकी एक प्यास है पूरी हो, वो है मुक्ति। ऐसे रहे हैं मंदिर जहाँ मैं बैठा हूँ और मन शांत हुआ है। मैं कैसे कह सकता हूँ कि मंदिरों की कोई उपयोगिता नहीं? और ऐसे भी मंदिर हैं जहाँ जो करतूतें चल रही हैं देखता हूँ तो सर पीट लेता हूँ। खेद की बात यही है कि निन्यानवे प्रतिशत मंदिर ऐसे हैं जहाँ जाकर के कोई लाभ नहीं होगा, बल्कि नुकसान होने की ज़्यादा संभावना है। ये बहुत दुर्भाग्य की बात है, ऐसा होना नहीं चाहिए, पर हो गया है।
आप ऐसे भी कह सकते हैं कि मंदिर में बुराई नहीं, न मंदिर के सिद्धांत में बुराई है। हमने मंदिरों की जैसी व्यवस्था कर दी, हम मंदिरों को जैसे चला रहे हैं, हम मंदिरों को जिस दृष्टि से देख रहे हैं, खराबी हम में है। भाई मूर्ति अगर काम आती है तो मूर्ति पूजा क्यों न की जाए? मेरे पास बहुत बार सवाल आए हैं कि वेदांत में तो मूर्ति जैसा कुछ है नहीं, तो आचार्य जी आप मूर्ति पूजा का विरोध क्यों नहीं करते? और मैंने बार बार यही कहा है कि मूर्ति पूजा बहुत उपयोगी विधि हो सकती है, मैं क्यों करूं विरोध? मूर्ति अगर मुझे अमूर्त तक ले जा सकती है तो मैं मूर्ति पूजा क्यों ना करूं? और मूर्ति पूजा सबके लिए उपयोगी विधि है ही नहीं, जिनके लिए उपयोगी है वो मूर्ति को जरूर पूजें, जिनके लिए उपयोगी नहीं है उनके लिए न जाने कितने अन्य रास्ते हैं, वो अन्य रास्तों पर चलें। कौन कह रहा है कि सबके लिए अनिवार्य है मूर्ति पूजा? कोई भी चीज अनिवार्य रूप से ना अच्छी होती है ना बुरी होती है। आपको अगर वो आपकी मंजिल तक, आपकी मुक्ति तक ले जा सकती है तो वो चीज आपके लिए अच्छी है, क्या बुराई है? हम्म?
प्रणाम आचार्य जी। जैसा कि गीता में भी कर्म के सिद्धांत पे काफ़ी कुछ कहा गया है, बहुत ज़ोर दिया गया है। सो कर्म और मुक्ति में क्या संबंध है?
कर्म माने अहंकार की अभिव्यक्ति। अहंकार है कर्ता। अहंकार क्या है? कर्ता। वही कर्तृत्व समय की धारा में कर्म नाम से अभिव्यक्त होता है। समय न हो तो कर्ता बीज जैसा होता है। समय है नहीं ना, आप होंगे बहुत बड़े कर्ता, समय नहीं मिला तो कर्म आए पा, आ पाएगा कहीं से? आप कर्ता हैं। कर्ता क्या है? कर्ता भाव एक वृत्ति है, जिसको आप अहम वृत्ति कहते हैं ना, वो कर्तृत्व वृत्ति ही है। कर्तृत्व वृत्ति का ही दूसरा नाम है अहम वृत्ति। उसको जब समय मिल जाता है तो वो समय में बिखर जाती है, खुल जाती है। खुल करके उसको कहते हैं कर्म। जिन लोगों ने गणित पढ़ी है, फूरियर ट्रांसफॉर्मेशन याद है या मैक्लॉरिन एक्सपेंशन?
साइन एक्स का एक्सपेंशन हम करते हैं, याद है? क्या हो जाता है वो फिर? साइन एक्स इक्वल्स एक इनफाइनाइट सीरीज बन जाती है, बन जाती है ना? बनती है कि नहीं बनती है? पॉलिनोमियल सीरीज पूरी, one plus x square upon two factorial ऐसे करके plus x cube by three factorial, बिल्कुल यही नहीं है पर इसी प्रकार की, plus x raise to the power four का फोर, ऐसे करके बन जाती है ना। अब वो एक चीज है, उसका नाम है साइन एक्स, वो खुल करके एक अनंत श्रृंखला बन जाती है। वो जो अनंत श्रृंखला है वो कर्मों की अनंत श्रृंखला है। ये जो साइन एक्स है ये करता है, यही जब खुल जाता है तो एक कर्म कहलाता है, और इसीलिए एक कर्ता अनंत कर्म करता है। जैसे साइन एक्स का जो एक्सपेंशन है उसमें अनंत टर्म्स होती हैं। नहीं समझ में आया? नहीं आएगा। कर्ता बीज है, कर्म उस बीज से उठे वृक्ष की अनंत पत्तियां हैं। ये समझ में आ गया? कर्ता क्या है? बीज। और वही बीज जब अभिव्यक्ति लेता है तो उसमें अनंत पत्तियां जाती हैं, लेकिन अनंत पत्तियों के आने के लिए क्या चाहिए? समय। समय। कर्ता को जब समय मिल जाता है तो जो दिखाई देता है हमें उसे कहते हैं कर्म। ये आ रहा होगा समझ में, ठीक है? तो कर्म और कर्ता एक ही है। अब पूछा है कि कर्म और मुक्ति में क्या संबंध है? कर्ता अहम है, अहम को ही मुक्ति चाहिए, वो अन्य किसी तरीके से मुक्ति पा ही नहीं सकता, उसको कर्म से ही मुक्ति पानी पड़ेगी, पर एक बहुत विशेष तरीके के कर्म से। वो कर्म भी विशिष्ट होगा, उस कर्म का स्रोत माने बीज उद्भव भी बहुत विशिष्ट होगा। अब हम चलते हैं श्री कृष्ण के पास। वो कहते हैं ऐसे कर्म को कहते हैं निष्काम कर्म, और उसके बीज को कहते हैं आत्मज्ञान। कर्ता को आत्मज्ञान चाहिए। जब कर्ता को आत्मज्ञान मिलता है तो उसका कर्म बदल करके निष्काम कर्म हो जाता है। अज्ञानी कर्ता सकाम कर्म, साथ चल रहे हैं? अज्ञानी कर्ता सकाम कर्म, आत्मज्ञानी कर्ता अज्ञानी कर्ता सकाम कर्म, परिणाम भवचक्र। भवचक्र, भव माने होना, होना माने बंधन में होना, भव माने होना, होना माने बंधन में होना, बंधनों का चक्र। अज्ञानी कर्ता सकाम कर्म भवचक्र, आत्मज्ञानी कर्ता निष्काम कर्म मुक्ति। ये है।
कर्ता को स्वयं से परिचित होना पड़ेगा। मैं करे ही जा रहा हूं या खुद को देख भी रहा हूं? मुझे अपना कुछ भी पता है क्या? जरा सा भी आत्मज्ञान, कुछ सेल्फ नॉलेज है? मेरा खोपड़ा मुझे कुछ बोलता है, मैं करने निकल पड़ता हूं या पूछता भी हूं कि ये विचार आ कहां से गया? और मेरे विचार ऐसे कि थाली का बैंगन पल पल पलटते हैं। ऐसे ही हम होते हैं कि नहीं होते हैं? होते हैं, नहीं होते हैं? अभी आपको प्यास लगने लगे या भूख लगने लगे, आपको मेरी बातें बेकार लगने लगेंगी। विचार आएगा नहीं, इन बातों में कुछ रखा नहीं। अभी जो सिद्धांत बताया वो खरा नहीं है। आपको पता ही नहीं है कि आपको ये जो विचार आया है वो सिर्फ इसलिए आया है कि पेट में अब गुड़गुड़ी हो रही है। हम चूंकि स्वयं को नहीं जानते, इसीलिए पेट की गुड़गुड़ को हमने सत्र के विरुद्ध ही आपत्ति बना लिया। आप देखिए, आपके शरीर में कोई हलचल शुरू हो जाए, आपको लगेगा कि यहां से जो बातें कही जा रही हैं उन बातों में कोई विशेष दम नहीं है। आपको लगेगा विचार हमें आया है, विचार में कोई बात होगी, विचार में कोई बात नहीं है, पेट में गैस है बस। हमें नहीं पता होता हमारे विचार कहाँ से आ रहे हैं, हमें नहीं पता होता हमारी भावनाएं कहाँ से आ रही हैं, हमारी कामनाएं, हमारे लक्ष्य कहाँ से आ रहे हैं, हमें कुछ पसंद है क्यों, पसंद नापसंद है क्यों, कहीं से दिल उचट रहा है क्यों, कहीं दिल लग रहा है क्यों, हमें कुछ नहीं पता होता। कर्ता को स्वयं को जानने से शुरुआत करनी पड़ेगी। खुशखबरी यह है कि स्वयं को जानना बहुत मुश्किल नहीं है, क्योंकि भीतर कोई ब्लैक बॉक्स नहीं है कि खोजना पड़ेगा, खोलना पड़ेगा, रीड करना पड़ेगा। अरे अरे अरे, खुला हुआ है कर्ता का सारा मामला। किसके रूप में? कर्मों के रूप में। सब कुछ पहले ही खुला हुआ है। कर्म को आप कह सकते हैं कर्ता डिकोडेड। कर्म क्या है? कर्ता डिकोटेड। सब खुला हुआ है, बस क्या देखना है फिर? अपने कर्मों को देखो। अपने कर्मों को देखना ही आत्मज्ञान की विधि है। इसी को आत्म अवलोकन कहते हैं। जब मैं कर्म कह रहा हूं तो उसमें विचार भी शामिल हैं, भावनाएं भी शामिल हैं, वृत्तियां सब, भीतरी आवेग सब शामिल है। जो कुछ भी चल रहा है अपनी दुनिया में, उसको देखना ही आत्मज्ञान है। और आपका आत्मज्ञान ठोस है कि नहीं, इसकी पहचान यह है कि यदि होगा आत्मज्ञान तो कर्म पलटकर बन जाएगा निष्काम कर्म। अगर निष्काम कर्म आपको दिखाई दे रहा है अपने जीवन में तो आत्मज्ञान में भी कुछ दम है, नहीं तो आत्मज्ञान ऐसी खोखली ऊपरी बातें हैं। फिर समझ में आई बात? तो क्या कर्म के रास्ते मुक्ति मिलती है? बिल्कुल मिलती है, लेकिन जिस कर्म से मुक्ति मिलती है वो कर्म आप कर ही नहीं पाओगे अगर ज्ञान नहीं है। तो ले दे के मुक्ति किसके रास्ते मिली? ज्ञान के रास्ते मिली। कर्म के रास्ते मुक्ति निश्चित रूप से मिलती है, लेकिन वो कर्म होना चाहिए फिर निष्काम कर्म, और निष्काम कर्म संभव है मात्र आत्मज्ञान से। तो फिर मुक्ति किससे मिलती है? आत्मज्ञान से। और आत्मज्ञान की विधि क्या है? अपने कर्मों को बहुत निष्पक्ष होके, बहुत बेदर्द होके, बड़ी निर्ममता से देखो। ऐसे नहीं देखो कि मैंने किया है तो ठीक ही होगा ना, क्योंकि मैं अच्छा आदमी हूं। सब अपनी अपनी नजर में लगभग अच्छे ही आदमी होते हैं, सौ प्रतिशत नहीं तो अस्सी नब्बे प्रतिशत। देखिए थोड़ी बहुत खोट है, थोड़ी बहुत खोट है, खोट सब में थोड़ी बहुत ही है, और दुनिया पूरी तबाह हो गई। अगर आप सब में थोड़ी बहुत ही खोट होती तो दुनिया भी थोड़ी बहुत तबाह होनी चाहिए थी ना। थोड़ी बहुत खोट से दुनिया पूरी पूरी कैसे तबाह हो गई? नहीं, तो ऐसे नहीं देखना है अपने आप को कि मतलब हम हैं तो अच्छे ही होंगे। खेल वहां से शुरू होता है जहां आप कहते हैं हम अच्छे नहीं हैं। खेल आगे बढ़ता है जब आप कहते हैं हम बुरे हैं। खेल और आगे जब बढ़ता है तो आप कहते हैं हम हैं ही नहीं। समझ में आ रही है बात कुछ?
प्रणाम आचार्य जी। जैसे कि इस हम सब भी एक प्रकृति के एक छोटे से हिस्सा ही हैं और प्रकृति ही को ही हम ईश्वर मान रहे हैं।
मैंने मैंने हिस्सा बोला या मैंने स्रोत बोला? आप प्रकृति के हिस्से हैं वास्तव में या प्रकृति के स्रोत हैं? माया तू न गई मेरे मन से। यहां बैठ के समझाता रहा, गला सूख गया, ये पीना पड़ रहा है।
नहीं, जैसे कि हम एक मतलब फिजिक्स पढ़ रहे हैं तो जहाँ तक हम इस सृष्टि को देख पा रहे हैं, ये तो मतलब बहुत हमारे सोच से भी परे है, मतलब इतनी बड़ी है। तो क्या और भी जैसे कि अरबों खरबों जो ग्रह हैं, क्या वहाँ पे भी ऐसा ही जीवन हो सकता है क्या? मतलब अगर हम अध्यात्म के तरीके से देखें तो।
इस प्रश्न का अभी की जो बातचीत हो रही है उससे कोई संबंध नहीं है। जो बातचीत हमने करी उसको समझिएगा, फिर पूछिएगा। सही, अरबों खरबों ग्रह हैं,
नहीं मतलब जैसे कि हम ईश्वर हैं तो क्या वहाँ भी ऐसे ही चीज़ें हैं या फिर या है नहीं है?
छोड़िए।
नमस्ते सर। सर जैसा कि मैंने समझा कि सारा कुछ अहम वृत्ति कर रही है फिर, फिर ये अहम वृत्ति कहाँ से आई? इसको किसने क्रिएट किया?
क्या बोला था कल मैंने? ये मानते ही नहीं है। हाँ भाई,
नहीं है।
खोजो, क्या खोजना है,
सातवीं उंगली।
कहाँ से आई वो?
नहीं है। बट सर माया का भी कोई स्टार्टिंग पॉइंट नहीं अनादि है सत्य भी अनादि है फिर क्या डिफरेंस क्या हुआ सर? और माया के बारे में भी ज़्यादा कुछ नहीं बोल सकते हम सत्य के बारे में तो मौन ही होता तो फिर।
अंतर यह है कि माया का अंत होता है, सत्य का कोई अंत नहीं होता। माया को अनादि इसलिए बोलते हैं क्योंकि माया के आदि में जाना तुम्हें माया के अंत से दूर कर देता है। माया के आदि की, स्रोत की बात करोगे तो माया के अंत से दूर हो जाओगे, क्योंकि बात अभी भी किसकी कर रहे हो। और माया में और ब्रह्म में अंतर यह है कि अनादि तो दोनों हैं, पर दोनों अनंत नहीं हैं। माया का अंत होता है और उसी को कहते हैं मुक्ति।
हाँ, प्रणाम आचार्य जी। तो आपने जब बोला कि इसमें मैं ही हर जगह है, आपने एक एग्जाम्पल दिया था, आप ऋषि ऋषि बोलते हैं कि ये तुम ही हो जो हर जगह है। और आपका पहले भी वीडियो देखा है जब आपने आपने बोला है कि जब एक जब एक पशु के हम लोग आंखों में देखते हैं तो अपने आप को देखो उधर, मतलब एक एक जगह पे। तो अभी हम लोग ईश्वर में भी बोलते हैं कि ईश्वर को सब में देखना चाहिए, हम सब में ईश्वर दिखते हैं, हम लोग जनरली बोलते हैं। तो ये स्टेट पे मतलब वी रीच ओवर देयर या कोई अंडरस्टैंडिंग है या एक रियलाइजेशन है, तो उधर पहुँचे कैसे, मतलब जहाँ पे हम अपने आप अपने आप को ही सब में देख पाए।
देख के पशु की आंखों में स्वयं को देख पाओगे, पहले पशु की आंखों में देखो तो सही।
मैंने मैं अभी ऋषिकेश में था बीस दिन, तो उधर मैं ट्राई तो बहुत किया था देखने का,
ट्राई करके बेचारे पशु को परेशान और किया होगा तुमने, उसको पकड़ पकड़ के उसकी आंख, ऐसे नहीं होता। कृष्णमूर्ति कुछ बहुत सुंदर हमें शब्द दे गए हैं, फ्रेजेस, जिसमें से एक है पर्पसलेस ऑब्जर्वेशन, सकाम अवलोकन नहीं, निष्काम अवलोकन। पहले से ही कामना बना के देखोगे कि वहां दिखना चाहिए ईश्वर कहाँ, ईश्वर कहाँ है, तो कुछ नहीं दिखेगा, कुछ भी नहीं दिखेगा। दिख भी जाएगा, वही दिख जाएगा जो देखना चाहते हो। अधिक से अधिक इतना दिख जाएगा कि जो देखना चाहते थे वो देख लिया, जो है वो नहीं दिखेगा। और उपनिषद हमसे कहते हैं सत्य और तुम्हारे बीच में कामनाओं का ही तो स्वर्णिम आवरण है। सब दिख जाए तुम्हें, सारी सच्चाई खुल जाए, कामनाएं गिराओ एक बार, एक बार को पर्दा हटाओ, देखो दिखता है कि नहीं।
तो पहले निष्काम हो के फिर ही कुछ।
अब ये इतना कर लो कि ऑब्जर्वेशन कर रहे हो और उसमें पकड़ में आए कि पीछे डिजायर है, तो सतर्क हो जाओ, इतने से बात बन जाएगी। पूछो अपने आप से कि ये जो कर रहा हूं इसमें मेरा छुपा हुआ स्वार्थ है कोई, या पहले से तय लक्ष्य है कोई? पहले से ही तय अगर कर रखा है लक्ष्य, तो जो तय कर रखा है लक्ष्य वहीं पहुंच जाओगे, और कहां पहुंचोगे? और पहले से जो तुमने लक्ष्य तय करा है वो पहले से ही अपनी मौजूद जानकारी के हिसाब से तय करा है, है ना? जिस जगह का आपने नाम भी ना सुना हो वहां पहुंचने का जीपीएस लगाते हो क्या कभी? तो लक्ष्य भी किस हिसाब से तय करते हो? जो चीजें पहले से पता है, जिन जगहों का पहले कम से कम थोड़ा बहुत ज्ञान है, उन्हीं जगहों पर पहुंचने की कोशिश भी करते हो आप। तो जब जीपीएस खुद ही लगा रहे हो अतीत की अपनी जानकारी के अनुसार, तो किसी नई जगह पर कैसे पहुंच जाओगे?
बस ये देख लिया करो कि मैं कुछ चाह रहा हूं क्या, कुछ चाह रहा हूं क्या। बहुत जोर से नहीं पूछा जाता ये सवाल, धीरे से।
तो तो जब दूसरे में ईश्वर देखने की बात आती है तब पर्पसलेस ऑब्जर्वेशन ही मतलब एक
नहीं, ईश्वर देखने की बात माने क्या क्या देखोगे ईश्वर, कैसे?
से बोलते हैं, मतलब जैसे हम लोग नमस, नमस्ते भी करते हैं तो फिर किसी दूसरे की जो मतलब अंदर जो ईश्वर है उनको नहीं, मतलब आप आपको सुन रहे हो तो मैं थोड़ा, बट वो कहीं ना कहीं मन में अभी भी है कि
ऐसे ऐसे करते हो? सचमुच वो उनके मन में था जिन्होंने तुमको ये बात कही थी, तुम्हारे मन में कुछ नहीं है। जिस चेतना के मुख से स्वतः स्फूर्त पहली बार उद्घोषित हुआ था नमस्तस्यै या नमस्ते, उसको ये भाव था, उसको ये दृश्य था कि सामने की जो संभावना है वो परम है बिल्कुल। कि सामने जो खड़ा है भले ही हाड़मास में सीमित जीव दिख रहा है, लेकिन साहब इसके भीतर अनंतता बैठी हुई है। उसने बोला था कि नमस्कार। आप तो ऐसे ही बोलते हो नमस्ते। कोई भी सही काम बोध से ही होता है यार। ये कितनी बार हम दोहराएं। परंपरा थोड़ी काम आएगी कि अंकल जी को नमस्ते करो बेटा, उससे क्या हो जाएगा? अंकल जी को नमस्ते करने से वो अंकल जी में परम सत्य देखने लगेगा। ढाई साल का छोटू। मैं नहीं कह रहा हूं कि नमस्ते न करने से भी देखने लगेगा, लेकिन कम से कम कहीं ये संवेदनशीलता तो हो कि बाहरी नमस्ते से कुछ नहीं होता, पता चले कि भीतर है कोई जो नमन नहीं करना चाहता, उसको नमित होना सिखाना है और इस कारण नमस्ते की उपयोगिता है। ये सब कुछ पता नहीं, ऐसे ही बस एटिकेट के तौर पर। हम्म कह रहे हो जल तो आंटी आई नमस्ते कर, नमस्ते नहीं करा तो थप्पड़ मार दिया, बदतमीज। इससे क्या मिलेगा? मशीन से हो जाते हैं बच्चे। घंटी बजी नहीं, घर का दरवाजा खुला नहीं कि अंकल नमस्ते। क्या कर रहे हो तुम? उन्हें ऑटोमेटन बना रहे हो, क्या बना रहे हो उनको?
फिर कह रहे हो अब अंकल की आंखों में ईश्वर देखना है, माने क्या देखना है? और जो तुम देखना चाहते हो उसके लिए तुमको हर तरीके की छवियां दे दी गई हैं, क्योंकि देखी तो छवि ही जाती है भाई। तो प्रजापति ब्रह्मा को देखना है, मिल जाएगा, विशाल पुष्प पर वो विराजे हुए हैं। लक्ष्मीपति विष्णु को देखना है, वो भी मिल जाएगा, क्षीर सागर पर शेषनाग के नीचे शयन कर रहे हैं। शंकर भगवान को देखना है, वो भी मिल जाएगा। और उसके लिए साधना नहीं चाहिए, उसके लिए किसी साधारण चित्रों की दुकान पे चले जाओ, वहां मिल जाएगा। ऐसी वो एक बना देते हैं, कहते हैं ये कैलाश पर्वत है और ठीक उसकी चोटी पर वो बैठे हुए हैं। छवियां ही तो हैं तुम्हारे पास ईश्वर के नाम पर, सत्य कहाँ है? और ये कितने दुख की बात है कि अध्यात्म जिसको छवियों का भंजक होना चाहिए था, जिसका काम था मन को छवियों के पार ले जा करके मौन में स्थापित कर दे, उस अध्यात्म में छवियों का ही बोलबाला हो गया। छवियां ही छवियां, छवियां ही छवियां। एक आम हिंदू के पूजा घर में जाओ, कम से कम 10 से 15 वहां मूर्तियां होती हैं, और जहां मूर्तियां नहीं होती हैं उसने कैलेंडर से काट काट करके चिपका रखे होते हैं। 50, 60, 70 तरीके की छवियां। मैं छवियों का विरोधी नहीं हूं, मैं किसी चीज का विरोधी नहीं हूं। जो भी चीज काम आए हमें स्वीकार है, जो भी कुछ हमें मुक्ति की ओर ले जाए हम उसके पांव पड़ जाएंगे। तो मैं तो कहता हूं मूर्ति अगर मुक्ति की ओर ले जाती हो तो मूर्ति को निस्संदेह पूजो, पर आपने ये जो इतनी छवियां पकड़ रखी हैं वो आपको ले जा रही हैं क्या मुक्ति की ओर? इतनी बार समझाया, इतनी बार बोला, सनातन धर्म का लक्ष्य न स्वर्ग सुख है, न मरणोपरांत मोक्ष है। लक्ष्य क्या है? जीवन मुक्ति। जीवन मुक्ति, जीवित रहते, सांस लेते लेते जिंदगी से आजाद हो जाना, जीवन के बंधनों से, जीवन की मृग मरीचिका से मुक्त हो जाना, ये है सनातन धर्म का लक्ष्य। ये धर्म मात्र का लक्ष्य है। मैं ऐसे क्या बोल रहा हूं सनातन धर्म, जैसे मैं कोई सांप्रदायिक बात कर रहा हूं। धर्म मात्र का भी नहीं, ये जीव मात्र के जन्म का लक्ष्य है। कोई भी जीव कहीं भी जन्म ले रहा हो, आज कहीं और, किसी देश में, किसी महाद्वीप में, सबका एक ही लक्ष्य है, यही बस जीवन मुक्ति। और उसकी जगह आप धर्म के नाम पे न जाने क्या गुल खिला रहे हो।
फिर कहते हो पशु की आंख में ईश्वर को देखना है। बड़ी विवशता आ जाती है मुझे, मैं उत्तर क्या दूं? ईश्वर टीवी सीरियल होते हैं वो दिखा भी देंगे, वो ऐसे ऐसे जूम इन करेंगे, फिर उसकी आंख में, मान लो किसी पशु की आंख है, फिर वहां दिखा देंगे कि कमल दल पर ईश्वर विराजे हुए हैं, वरद हस्त की मुद्रा, ऐसे एक दो देवियां, और पूरा सविस्तार दिखा दिया जाएगा स्क्रीन पर। और जैसे ही आप ये देखोगे, आप तत्काल क्या करोगे? नमस्ते। क्यों? भगवान जी आ गए। ये क्या हम हम जिन ऋषियों के वंशज हैं, हमें जरा भी सम्मान नहीं उनके लिए। उन्होंने क्या हमें विरासत सौंपी थी और क्या हमने उसको बना दिया। एक तरफ है उपनिषद और एक तरफ है आपके ये टीवी सीरियल और पौराणिक, क्या बना रहे हैं। ये तो छोड़ो कि ऋषियों की विरासत तो क्या बना दिया, ये देखो हमने ऋषियों को भी क्या बना दिया। ऋषियों का भी किस तरह का चित्रण करते हैं हम अपनी आम परंपरा में, संस्कृति में, जनमानस में। देखिए ऋषियों की भी क्या छवि है कि ऋषि माने ऐसे ही हैं, वो घूम रहे हैं कमंडल लेके, लोटा लेकर के, और आते जाते किसी को भी शराब दे दिया, कोई मिल गया उसको वरदान दे दिया। वरदान भी एक ही दो तरह के होते हैं, किसी को पैसा दे दिया, किसी को पुत्र दे दिया। ये ऋषियों को पुत्रियों से क्या समस्या नहीं समझ में आता। जिन ऋषियों को मैंने जाना है वो तो ऐसे नहीं थे कि लिंग का भेद करें, तो आपके जो ऋषि हैं वो तो सारे यही नजर आते हैं। तो हमें ऋषियों के लिए भी सम्मान नहीं, हमने ऋषियों का भी कैरिकेचर बना दिया बिल्कुल, और वही चल रहा है, उसी को धर्म बोलते हो। और कोई इस तरह के सड़े हुए धर्म में न रहे तो उसको नास्तिक बोल देते हो। अधिकांश लोग जो मुझे जानते हैं उनकी दृष्टि में मैं, मैं नहान नास्तिक हूं, नास्तिक नहीं महानास्तिक हूं। आक्षेप भी है ये, ये देखो ये नास्तिकाचार्य, ठीक है भाई।
तुम्हारी मूढ़ता को अगर आस्तिकता कहते हैं तो मैं नास्तिक ही भला। लेकिन एक बात बताई देता हूं, अगर मैं नास्तिक हूं तो वशिष्ठ, वाल्मीकि, कृष्ण, याज्ञवल्क्य, अष्टावक्र, अरुणी, उद्दालक, जितने नाम गिन सकते हो ये सब नास्तिक थे मेरे बराबर के। तुम आस्तिक रहो। ये जो सड़कों पे तुम नाचकूद और हो हल्ला करते हो, तुम्हारे हिसाब से ये आस्तिकता है। क्यों हुई? नमस्ते।
Hello, sir. Uh, firstly, I express my gratitude to you, sir, for everything what I've got through you. And my I have two questions for you, sir. That is regarding Ishwar. Sir, can you please elaborate what do you mean by Ashirvad then? Because we all talk about Ishwar in terms of blessings and Ashirvad. If we are taught that blessings and Ashirvad, you know, puja karo to Ashirvad milega, blessings milengi. So what exactly Ashirvad is, sir? When we say we are blessed, what exactly it is? What is Ashirvad, sir? According to you?
मैं जहां से देख रहा हूं, मेरे सामने गीता जी रखी हुई हैं, ये कृष्ण का आशीर्वाद है। और हम आपस में ऐसे बात कर पा रहे हैं, ये चेतना का आशीर्वाद है। अगर लक्ष्य एक ही है, जीवन मुक्ति, तो आशीर्वाद भी एक ही हो सकता है। क्या? कि मुक्त हो जाओ। और खोखले शब्दों से तो किसी को कुछ मिलता नहीं। कोई मेरे सामने आए और मैं उसको इतना ही बोल दूं बस कि मुक्त भव, तो इससे वो मुक्त तो हो नहीं जाएगा। तो फिर आशीर्वाद वास्तव में हुआ एक, एक ऊंची चेतना द्वारा एक साधारण चेतना के लिए किया गया श्रम। कृष्ण हो कि वेद व्यास हो, कोई तो था ना जिसकी मेहनत का फूल है गीता। आप लिख लेंगे सात सौ श्लोक उस कोटि के। किसी ने बैठ करके बड़ा ध्यान लगा करके बड़ी मेहनत से गीता हमारे लिए रची है, ये आशीर्वाद है।
अर्जुन को बस इतना ही बोल देते कि जाओ मुक्त हो जाओ, अर्जुन को कुछ नहीं मिलना था। आप मेहनत समझिए पहले, श्रम के अतिरिक्त कोई साधन नहीं है। और श्रम भी कैसा? निष्काम श्रम। कृष्ण को स्वयं क्या मिला गीता से? कृष्ण को स्वयं क्या मिल रहा है? कुछ भी नहीं। और यह भी पक्का है कि अगर कृष्ण को गीता बता रहे हैं तो ठीक उसी वक्त स्वयं तो बैठकर लिख नहीं रहे होंगे। किंवदंती एक तरफ रखिए कि वो वहीं से रिले हो रहा था और संजय बैठे हुए थे और वो सब हो रहा था, हटाइए। निश्चित रूप से रणक्षेत्र में कृष्ण और अर्जुन के मध्य वार्तालाप तो हुआ, लेकिन भगवत गीता का जो स्वरूप हम आज अपने हाथों में पाते हैं वो किसी के गहरे श्रम का परिणाम है। वो श्रम उस वार्तालाप पर आधारित है निस्संदेह, पर ऐसा नहीं है कि बस वार्तालाप को आसानी से सुगमता से ठीक उसी समय किसी ने लिख दिया और वो चीज भगवत गीता बन गई। नहीं, किसी ने बहुत सोचा है, अध्याय बांटे हैं। हम और आप बात कर रहे होते हो तो अध्याय बांटते हैं क्या? बोलिए। एक जब सहज संवाद होता है उसका एक प्रवाह होता है, एक स्पॉन्टेनिटी होती है। उसमें तो ऐसा नहीं हो पाएगा ना कि साफ साफ खंड बटे हुए हैं। इन खंडों का बटना ही बताता है कि फिर शांति से एकांत में ध्यान में बैठकर बड़े प्रेम पूर्वक ग्रंथ की रचना की गई है, जिसका आधार निस्संदेह ऐतिहासिक है। अर्जुन लड़ना नहीं चाह रहे हैं, कृष्ण उनको लड़ने के प्रेरित कर रहे हैं और प्रेरित करने के लिए उनको ज्ञान की तमाम बातें बता रहे हैं। ऐसा तो निश्चित रूप से कुरुक्षेत्र में हुआ है, ये तथ्य है। फिर उस तथ्य को आधार बना के कोई कहता है आने वाली सब पीढ़ियों को मैं आशीर्वाद देना चाहता हूं, आने वाली सब पीढ़ियों को मैं आशीर्वाद देता हूं, और वो आशीर्वाद गीता नाम से जाना जाएगा, श्रीमद् भगवद गीता। हम्म? तो ये भी देख रहे होंगे कि करुणा और आशीर्वाद एक साथ चलते हैं, प्रेम और आशीर्वाद एक साथ। करुणा नहीं है तो क्या आशीर्वाद? किसी के सर पे ऐसे हाथ रख देना, पता नहीं आशीर्वाद है कि नहीं, वो तो अहंकार की भी अभिव्यक्ति हो सकती है। हम बड़े हैं बेटा, नीचे नीचे रह। आशीर्वाद मेहनत मांगता है, कमर तोड़ मेहनत। किसी की भलाई आप यूं ही नहीं कर पाएंगे। जब आप अपनी भलाई ही आसानी से नहीं कर सकते तो किसी और की भलाई करने के लिए तो काम दूना मुश्किल पाएंगे। दूना क्यों? जब अपनी भलाई करते हो तो स्वयं से लड़ना पड़ता है। हमारे भीतर वृत्ति रहती है ना जो अपना भला होने ही नहीं देना चाहती। अहम वृत्ति पगली तो होती है, वो अपनी ही भलाई कहाँ होने देती है। अपना भला करना है तो खुद से लड़ना पड़ता है, दूसरे का भला करना है तो उससे भी लड़ना पड़ता है और खुद से भी लड़ना पड़ता है। भीतर कोई बैठा है जो कहता है क्यों दूसरे पर समय लगा रहे हो, ऊर्जा लगा रहे हो, क्यों? और वो जो दूसरा है वो तो चाहता ही नहीं कि उस पर समय ऊर्जा लगाई जाए। वो कहता है ये ज़रूर दुश्मन है मेरा, ये मुझे बदलना चाहता है, ज़रूर मुझे बदलने में इसका अपना कोई स्वार्थ है। तो दो दो से लड़ना पड़ता है। तो आशीर्वाद मैं कह रहा बड़ी मेहनत का काम है। दो दो से जूझने को आशीर्वाद कहते हैं। मुंह तो कोई भी बतौला चला सकता है, और जब मुंह चलाते हैं तो ऐसे ही मूर्खता वाली बातें भी करते हैं, दूधो नहाओ पूतो फलो। एक तो सब आशीर्वादों को वीगन कर लीजिए, ये दूध वगैरह नहीं चलेगा। जो दो चीज़ें मुझे पसंद हैं, वीगनिज्म और एंटीनेटलिज्म, ये आशीर्वाद हमारा दोनों के खिलाफ है। दूधो नहाओ पूतो फलो, जो तीसरी चीज़ है जो नहीं होनी चाहिए, पितृसत्ता, इसमें वो भी है, क्योंकि बात पूत की हो रही है, पूतनी की नहीं। वो भी ये भी नहीं कह रहे कि एक पूत, तो कह रहे हैं पूतों फलो, माने पेड़ है तो कई फल लगने चाहिए ना, सबके घर एक एक जाएगा। क्या चल रहा है ये? ये आशीर्वाद है, ये ब्लेसिंग है। ब्लेस करना मुंह चलाने का काम नहीं होता। चाहे खुद को ब्लेस करना हो, चाहे किसी दूसरे को ब्लेस करना हो, जीतोड़ मेहनत करनी पड़ती है। कभी गीता रचनी पड़ती है, कभी कोई मंदिर खड़ा करना पड़ता है, कभी कोई विश्वविद्यालय खड़ा करना पड़ता है। और जिनके लिए खड़ा करते हो, भली भांति जानते हो, तुम उनका कभी चेहरा भी नहीं देखने वाले। इसी को निष्कामता कहते हैं। आप जो करके जा रहे हो उसमें आपकी पूरी जिंदगी लग जाएगी, और जिनको उससे लाभ होगा आप कभी उनका चेहरा नहीं देखने वाले। आप जीवित ही नहीं रहोगे उनसे धन्यवाद पाने के लिए, फिर भी आप उनके लिए करके जा रहे हो। ये आशीर्वाद है। तो आशीर्वाद को निष्काम और सश्रम दोनों होना पड़ेगा। उसमें क्या मौजूद होगा? श्रम, तो सश्रम। और उसमें क्या नहीं मौजूद होगा? कामना, तो निष्काम। निष्काम सश्रमता ही आशीर्वाद है। अपने लिए नहीं कर रहा हूं, बहुत मेहनत कर रहा हूं, अपने लिए नहीं कर रहा हूं, यही ब्लेसिंग है, आशीर्वाद है।
Thank you, sir. Sir, I have a second question. Sir, how is faith, individual faith, related to Ishwar, sir? What it's not?
Faith आप जिसको बोलते हैं वो विश्वास का ही दूसरा नाम है। और बिना किसी सवाल के, बिना ज़रा भी अपने आप को कुरेदे, हम एकदम बेहोशी में कैसे शब्दों का और मुहावरों का इस्तेमाल करे ही जाते हैं। There are so many faiths in the world, people worship according to their faith. ये सब सुना है ना? ये फेथ्स क्या होता है? श्रद्धाएं। फेथ्स माने क्या? श्रद्धा का बहुवचन निकाल दिया। साहब बोल गए, भाई रे दुई जगदीश कहां से आया? सत्य तो एक है, दूसरा कहां से ले आए? जब सत्य एक है तो श्रद्धाएं अनेक कैसे हो गई? ये फेथ्स क्या है? आमतौर पे आप जिसको फेथ बोलते हो अंधविश्वास है। आपकी निजी मान्यता को आप फेथ बोलने लग जाते हो, वो फेथ नहीं होती। फेथ बहुत अलग चीज है। फेथ का अर्थ होता है एकदम नकार में। फेथ का अर्थ होता है, श्रद्धा का अर्थ, मुझे अब सुरक्षित अनुभव करने की कोई आवश्यकता नहीं बची, या फिर मुझे सुरक्षित अनुभव करने के लिए कोई मान्यता रखने की कोई आवश्यकता नहीं बची। हमको मान्यता रखनी पड़ती है क्योंकि मान्यता नहीं रखे तो हमारे टांगे कांपने लगती हैं। आपको मानना पड़ता है कि आज आप घर जाओगे तो ताला नहीं टूटा होगा, मानना पड़ता है ना। आप कहीं ना कहीं माने बैठे हो कि ये जो छत है ये आपके ऊपर गिरनी पड़ेगी। आपको मानना पड़ता है कि बच्चे स्कूल गए हैं तो नियत समय पर घर वापस आ नहीं जाएंगे। मानते हो ना ये सब? न मानो तो थरथर हो जाते हो। और कितनी चीजें हैं जिनको मान के ही जी रहे हो। इन मान्यताओं में ईश्वर की मान्यता भी शामिल है, क्योंकि आप जो कुछ मानते हो आपके पास उसको मानने की कोई गारंटी तो है नहीं।
तो आपकी मान्यता में कुछ दम बना रहे, आपकी मान्यता के पीछे कोई सिक्योरिटी हो, आपकी मान्यता को कोई अंडरराइट कर सके, इसके लिए आप एक मान्यता और गढ़ते हो, ईश्वर की मान्यता। फेथ का अर्थ होता है मुझे अब किसी मान्यता की जरूरत ही नहीं है, जिसे अब कहीं ट्रस्ट करने की कोई जरूरत नहीं बची, वो अब फेथ में है। ये तीन अलग अलग चीजें हैं ना, बिलीफ, ट्रस्ट और फेथ। बिलीफ से भी नीचे और लाना है तो सुपरस्टिशन। सबसे निचले तल पर क्या होता है? सुपरस्टिशन, अंधविश्वास। उसके ऊपर क्या होता है? बिलीफ माने मान्यता। उसके ऊपर क्या होता है? ट्रस्ट, विश्वास। फेथ इन सबसे अलग है। फेथ माने श्रद्धा। लेकिन चूंकि हमारे पास श्रद्धा नहीं होती है तो हम नीचे की कोई तीन चीज पकड़ के कह देते हैं फेथ है। एक से एक अंधविश्वासी घूम रहे होंगे, किसी का अंगूर में कह रहे आप कुछ कहेंगे नहीं, ये अंगूर नहीं है, कुल देवता है हमारा। कि कैसे? कहे फेथ है, and faith can not be question. साहब वो अंधविश्वास कहलाता है, उसको श्रद्धा नहीं बोलते। और इंसान हो तो इन चार चीजों में अंतर करना सीखो। सुपरस्टिशन, बिलीफ, ट्रस्ट, फेथ, ये एकदम अलग अलग हैं। और जैसा जानने वालों ने हमसे कहा है कि किसी भी तल पर, किसी भी एक्सिस पर चार विभाजन नहीं हो सकते, सिर्फ दो ही हो सकते हैं, सत्य और असत्य। तो सत्य तो इनमें से बस एक से ही संबंधित है, किससे? श्रद्धा से, फेथ से। बाकी नीचो, नीचे के जो तीनों हैं वो एक तरह से एक ही कोटि में आते हैं। अंधविश्वास माने सिर्फ सुन लिया, परखने की कोई संभावना ही नहीं है, परखने की कोई संभावना ही नहीं है, तब भी मान लिया। ऐसी चीज को मान रहे हैं जिसे परखा जा ही नहीं सकता। उदाहरण के लिए नारियल के पेड़ पे जिन्न बैठे हैं, यह नहीं कि आपने इसको परखा नहीं, ना आपने परखा ना इसे परखा जा सकता है, फिर भी मान लिया। क्यों मान लिया? क्योंकि डरे हुए हैं। डरे ये हुए हैं कि अगर नहीं माना तो जिन्न मार देगा। जिन्न क्यों मार देगा? क्योंकि हमें बताया गया है कि जिन लोगों ने जिन्न को नहीं माना, जिन्न ने उन्हें मार दिया, तो हम भी मानेंगे और बहुत जोर से मानेंगे। इसे कहते हैं अंधविश्वास। जहाँ परखने की कोई संभावना ही ना हो, जहाँ वेरिफिकेशन संभव ही नहीं है फिर भी माने चल रहे हो, उसको कहते हैं सुपरस्टिशन। बिलीफ किसको बोलते हैं? जहाँ परखा नहीं पर परखा जा सकता था। अंधविश्वास में क्या करा था? न परखा न परखा जा सकता, वो अंधविश्वास है। बिलीफ क्या है? परखा जा सकता है पर परखा नहीं। ऐसे बैठे हैं, परखने की क्या जरूरत है? परखने की जरूरत क्या है? हमें यकीन है, मैं नहीं परखूँगा क्योंकि मुझे तो विश्वास है। ये बिलीफ है। हम्म, बिलीफ अंधविश्वास से ऊपर क्यों है? क्योंकि कम से कम परखा जा सकता है। हो सकता है जिंदगी आपको ऐसी ठोकर दे कि आप कहें कि चलो परख लेते हैं, फिर परखेंगे तो कम से कम राज खुलेगा। अंधविश्वास में तो परखने की गुंजाइश ही नहीं छोड़ी गई है। मैं डाइटिंग पर हूं, इसीलिए आजकल मैं कैलोरीज बहुत कम लेती हूं। वजन कम हो नहीं रहा। कैलोरी गिनी जा सकती थी कि नहीं? गिनी नहीं। उल्टे डॉक्टर के पास पहुँच गए, बोले जरूर मेरे मेटाबॉलिज्म में कोई समस्या है, मैं खाती कुछ नहीं हूँ और वजन कम नहीं हो रहा बल्कि बढ़ ही रहा है। यह आपकी बिलीफ है ना कि आप कम खाती हैं, और इस बिलीफ को वेरीफाई करा जा सकता था। कैसे? दिन भर जो खाया है उसकी कैलोरी गिन लेते तो वेरीफाई हो जाता कि बेटा कहीं कम नहीं खाते। अपने आप को फालतू झूठ बोल रहे हो कि मैं तो कम खाती हूँ, धनाधन खा रहे हो, फिर कह रहे हो मेटाबॉलिज्म खराब है इसलिए वजन नहीं कम हो रहा। ये बिलीफ है जहाँ परखा जा सकता है लेकिन आपने परखा नहीं। ठीक, ट्रस्ट पर आते हैं। ट्रस्ट क्या है? जहाँ परख लिया लेकिन परखने पर दो शर्तें लगा दी। पहला, खुद ने परखा, दूसरा, कुछ बार परखा। एक सीमित प्रयोग करके असीमित निष्कर्ष निकाल लिया। प्रयोग क्या है? सीमित। मुझे दो बार पैसे की जरूरत पड़ी, दोनों बार मुझे कहीं कहीं से मदद आ गई। कभी एक दोस्त ने कर दी, कभी दूसरे दोस्त ने कर दी।
और मैंने उससे, ये सीमित एक प्रयोग है ना, कभी आपको जरूरत पड़ी थी और दो लोगों से मदद आ गई, उससे आपने असीमित निष्कर्ष निकाल लिया। क्या? जब भी मुझे जरूरत पड़ेगी आसमान से मदद जरूर उतरेगी। ये ट्रस्ट है। इसमें कम से कम प्रयोग करा तो था, लेकिन प्रयोग का निष्कर्ष गलत निकाल लिया था। जो चीज एक दो बार हुई आपने मान लिया था कि सदा होती रहेगी, जो चीज कभी किसी समय हुई आपने मान लिया था कि सदैव होती रहेगी। ठीक है ना? उसने मुझसे तीन साल पहले बोला था आई लव यू, मैंने क्या कंक्लूजन निकाला? वो आज भी मुझसे प्यार करता है। और इतना ही नहीं, हमें बड़ा इंडिग्नेशन होता है, बड़ी हमें ज्वाला उठती है जब हम पाए कि अब नहीं करता। तूने बोला था ना तीन साल पहले आई लव यू, ये ये रिकॉर्डिंग देख, देखती कि तू है ना भाई। उसने बोला था, कब बोला था? तीन साल पहले बोला था। तुझसे किसने कहा था कि तू मान ले कि तीन साल बाद भी करेगा? नहीं, पर उसने बोला था लव यू फॉर एवर। ये भी उसने कब बोला था? उसका फॉर एवर भी कब था? तीन साल पहले का था। वो बंदा खुद फॉर एवर नहीं है न तू फॉर एवर है। लव फॉर एवर कहां से आ गया? ये ट्रस्ट है। सीमित प्रयोग का असीमित निष्कर्ष निकालना। ठीक। अब श्रद्धा क्या है? श्रद्धा कहती है हटो यार, न लेना न देना, मगन रहना, ये श्रद्धा है। अंधविश्वास में भी किसी पर टिकते हो, कोई विषय होता है जिसका सहारा लेते हो, लेते हो ना, जिन्न मेरी मदद करेगा, ये अंधविश्वास है सब। फलानी देवी, फलाना कुछ, फलानी शक्ति, कुछ कोई विषय है। बिलीफ में भी किसी का सहारा लेते हो। मुझे यकीन है कि अब किसी विषय की बात करोगे, कोई ऑब्जेक्ट होगा। ट्रस्ट में भी कोई होता ही है, मेरे दो दोस्त हैं या कोई ईश्वर है जो विपत्ति के समय में आकर मेरी मदद कर देगा, वहां भी कोई है जिस पर आश्रित हो रहे हो। श्रद्धा में किसी पे नहीं आश्रित होते। कोई बोले मुझे भगवान पे श्रद्धा है, वो पागल है। भगवान पर अधिक से अधिक क्या हो सकता है? ट्रस्ट हो सकता है। श्रद्धा का कोई विषय नहीं होता, श्रद्धा का कोई विषय नहीं होता।
Faith is purposeless, objectless, desireless. Faith ये नहीं कहती कि मेरे साथ कुछ बुरा नहीं होगा, मुझे भरोसा है, मुझे अपने भगवान पे भरोसा है, मेरे साथ कुछ बुरा नहीं होने देंगे, या मुझे अपने यार पर भरोसा है, या मुझे अपने बेटे पे भरोसा है कि वो मेरे साथ कुछ बुरा नहीं होने देगा। ये फेथ नहीं है। फेथ से पूछा जाता है अगर कुछ बुरा हो गया तेरे साथ तो, तो फेथ क्या बोलती है? होने दे। फिर से पूछोगे कुछ बुरा हो गया तेरे साथ तो फेथ क्या बोलती है? फेथ को रुचि ही नहीं है अच्छे में कि बुरे में, वो अपने आप में पूरी तरह पूर्ण और संतुष्ट। फिर ज्यादा उसे कुरेदोगे, अरे बता तो तेरे साथ कुछ बुरा हो गया तो, तो फेथ क्या बोलती है? देख लेंगे। ये नहीं कि बुरा हो नहीं सकता, अच्छा भी हो सकता है, बुरा भी हो सकता है, अच्छा बुरा सब बाहर बाहर की बात है, हम पे कोई फर्क पड़ता नहीं है। इसे श्रद्धा कहते हैं। जो होगा हम उससे बड़े ही हैं, जो होगा वो प्रकृति के क्षेत्र में होगा, हम प्रकृति के बाप हैं। जो होगा जीवन में होगा, हम जीवन से मुक्त हैं। ये श्रद्धा है। श्रद्धा बिलबिलाती नहीं है, प्लीज प्लीज बचा लो। श्रद्धा कहती है हमें जरूरत ही नहीं है कि कोई हमें बचाए। ये फेथ है। अंतर समझ में आ रहा है? फेथ इस भरोसे में नहीं जीती कि मेरे पास एक सपोर्ट सिस्टम है। फेथ कहती है सपोर्ट सिस्टम हो अच्छी बात, ना हो अच्छी बात, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, नहीं पड़ता। हम सोच ही नहीं रहे अच्छा होगा कि बुरा होगा। ये वो चीज है जो आपसे निष्काम कर्म करवा पाती है। श्रद्धा बगैर निष्काम कर्म नहीं हो सकता। श्रद्धा नहीं है तो आप बार बार पूछेंगे अभी दो घंटे निष्काम कर्म करा, मिलेगा क्या? जब श्रद्धा होती है मात्र तब आप कह सकते हैं मिला तो ठीक, नहीं मिला तो तो भी ठीक। पाने न पाने के लिए कर्म करा ही नहीं। कुछ आ गया सुखदाई, और भाई जीव हैं तो सुख दुख का अनुभव तो होता ही है। निष्काम कर्म भले कर रहे हो, पर जहां तक शरीर की बात है उसको तो ये सब। कुछ आ गया सुखदाई, कहेंगे बहुत बढ़िया, लगाओ लड्डू।
लड्डू आए हैं तो हम अस्वीकार थोड़ी कर देंगे। कुछ आ गया, बस ऐसे ही आ गया, हवा चली, पसीना सूख गया, अब हवा चल रही, थोड़ी बोलेंगे तू सुख क्यों दे रही है हमको। गर्मी का समय हो, पसीना बह रहा हो शाम, और तभी जरा ठंडी हवा बहने लग जाए तो सुख मिलता है कि नहीं? वैसे ही अगर कर्मों से कुछ सुख मिल गया तो भोग लेंगे, हमें भोग से कोई आपत्ति नहीं है। चल रहे हैं, चल रहे हैं, चलते चलते किसी ने लड्डू दिखा दिए, खा लेंगे, थोड़ी बोलेंगे अरे तू, हम कर्मयोगी हैं, हमें लड्डू दिखाता है, तू दिखा लड्डू, हाँ भाई बढ़िया लड्डू दिखा। और चल रहे हैं, चलते चलते नहीं मिले लड्डू, दो चार दिन मामला फाके करा तो भी कोई बात नहीं, लड्डू खा लिए क्योंकि लड्डुओं से कुछ मिल नहीं जाना है, और भूखे रह लिए तो भी कुछ बिगड़ नहीं जाना है। ये श्रद्धा है। श्रद्धा बिना निष्काम कर्म संभव नहीं है, और निष्काम कर्म आत्मज्ञान बिना संभव नहीं है। माने श्रद्धा सीधे सीधे आत्मज्ञान का ही एक रूप है। उसे आप परिणाम भी बोल सकते हैं, उसे आत्मज्ञान की अभिव्यक्ति बोल सकते हैं, जैसे बोलिए, पर आत्मज्ञान और श्रद्धा साथ साथ चलेंगे। आपको कोई मिले महाअज्ञानी, ज्ञान से कोई लेना देना नहीं, और बोले हम तो भक्ति मार्गी हैं, हमें श्रद्धा है, ऐसे ही है कोई मूर्ख फूहड़। और ये ज्यादातर बातें आपको भक्ति मार्गियों में खूब मिलेंगी, कहेंगे ज्ञान छी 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 गंदी चीज, ज्ञान तो बुद्धि विलास है, ज्ञान अच्छी चीज नहीं है, श्रद्धा रखो श्रद्धा। भाई ज्ञान बिना श्रद्धा तुझ में आ कहां से जाएगी? और ज्ञान माने हम दुनिया के बाहरी ज्ञान की बात नहीं कर रहे हैं, हम किस ज्ञान की? आत्मज्ञान। आत्मज्ञान बिना श्रद्धा संभव नहीं है, और आत्मज्ञान है तो श्रद्धा अपने आप आएगी, आपको प्रयास नहीं करना पड़ेगा। जैसे जैसे आप स्वयं को जानते जाएंगे वैसे वैसे आप में सहारे की चाह कम होती जाएगी, वैसे वैसे भविष्य को लेकर आपकी चिंता भी कम होती जाएगी। यही श्रद्धा है। Living without a base, hmm, flying without a radar, sailing without sails, working without a vision.
Getting clearer?
Thank you, sir. Thank you so much.
नमस्कार आचार्य जी। जी, मेरा प्रश्न इस चीज़ से संबंधित है कि अभी आपने जैसे कहा कि निष्काम कर्म जो है वो आत्मज्ञान से आएगा और तभी हम मोक्ष तक पहुंच सकते हैं। तो मेरा प्रश्न ये है कि ये भी तो हो सकता है कि आत्मज्ञान हमें हो जाने के बाद भी, आपने एक चीज़ बोली कि वर्किंग विदाउट विज़न, तो एक जब कोई विज़न ही नहीं है तो ये भी तो हो सकता है कि आत्मज्ञान आने के बाद भी हम आ, आ, चारों तरफ की चीज़ों से आसक्त हो जाएं या कभी उसमें इस तरह से भूल जाएं तो हमारा मेन मुद्दे से ही भटक कर हम उसी में फिर माया में ही फंसे रहें।
नहीं, नहीं हो सकता।
क्योंकि ऐसा काफ़ी जो सो कॉल्ड गुरु हैं वो इसी तरह के ढर्रे पर चले जाते हैं।
तुम्हें कैसे पता वो आत्मज्ञानी है?
वो शुरुआत वहीं से करते हैं। अब वो बताते हैं इस तरह से।
तुम्हें कैसे पता? उन्होंने बताया, तुमने सुन लिया।
ऐसा देखा है ज़्यादातर।
हम देखने को कहते हैं कि परखने को? चलो अगला प्रश्न। सारी समस्या स्थूलता की है, छवि की है, इंप्रेशंस पर चलते हो। और किसी को इंप्रेस करना तो बहुत आसान होता है ना। किसी ने इतनी बड़ी दाढ़ी रखी नहीं कि आत्मज्ञानी हो गया, और अभी कोई कमी बची हो तो चार माला डाल लो, आईएसओ सर्टिफाइड आत्मज्ञानी। और अभी भी कुछ शक शुभा रह गया हो तो पिछले जन्म की चार पांच कहानियां बता दो, सिक्स सिग्मा आत्मज्ञानी। और तुमने मान लिया तो होगा ही आत्मज्ञानी। मैं कैसे पता? गीताकार कुछ जानते हैं वास्तव में, उसका प्रमाण है गीता। और जिन्हें तुम आत्मज्ञानी बोलते हो वो कुछ जानते हैं, उसका प्रमाण है दाढ़ी। ये कैसा प्रमाण है? दर्शन शास्त्र शुरू ही होता है, कोई भी दर्शन हो, पहला सवाल कहता है प्रमाणिकता कहां है। हर दर्शन में पहला सवाल यही होता है, प्रमाण किसको माने। और सब दर्शन प्रमाण के अलग अलग स्रोतों को वैधता देते हैं। कुछ स्रोतों को सभी साझा मानते ही हैं और बाकियों में थोड़ा थोड़ा भेद होता है। पर यह प्रश्न पहला होता है, हम किसी भी चीज को मान कैसे सकते हैं, कुछ भी मान कैसे लें?
तुम मानते हो, वो बताते हैं, कभी बोलते हैं प्रत्यक्ष प्रमाण, कभी कहते हैं श्रुति प्रमाण, कभी कहते हैं अनुमान प्रमाण, तुम कहते हो दाढ़ी प्रमाण। कोई प्रमाण नहीं चाहिए, दाढ़ी प्रमाण है। ये दाढ़ी प्रमाण न वेदांत मानता है, न सांख्य मानता है, न योग मानता है, न न्याय, न वैशेषिक, न कोई पाश्चात्य दर्शन मानता है। पर भारत की 90 प्रतिशत आबादी यही प्रमाण मानती है। क्या? दाढ़ी प्रमाण, माला प्रमाण, गप्प प्रमाण, पगड़ा प्रमाण। जितनी गप्प फेंक सकते हो फेंको, मेरा ऐसा मेरा वैसा, फिर मेरा ऐसा हुआ, फिर मैं कुएं में गिर गया, कुएं में अजगर था, अजगर बोला मैं पुराने जन्म का एक ऋषि हूं, फिर अजगर मेरे भीतर घुस गया, अब मैं ऋषि हूं। बच्चा लोग बजाओ ताली, और तुमने बजा दी ताली, और मैं जब चाहूं अपना अजगर एक्टिवेट कर सकता हूं, और डरे बैठे हो अजगर है, यही है। और फिर उसके बाद तुम्हें इस तरह की दुखद समस्या सामने आ जाती है कि मैंने तो इनको आत्मज्ञानी माना था, फिर इन्होंने इस तरीके कांड कैसे कर दिए, तुम्हें कैसे पता? अगर मान्यता और तथ्य आपस में टकरा रहे हो, तुम्हारी एक मान्यता थी और जब तुम तथ्य देखते हो तो तथ्य मान्यता के विरोध में है, तो इसका आशय क्या है? मान्यता ही गलत थी ना, तथ्य तो तथ्य है, मान्यता ही गलत थी। मान्यता का आधार यही है। एक दूसरी चीज भी होती है, तुम्हारे पास सिर्फ इसकी मान्यता नहीं है कि आत्मज्ञान का प्रमाण होती है दाढ़ी और माला और गप और किस्से कहानियां। तुम्हारे पास आत्मज्ञान का प्रमाण कुछ विशिष्ट कोटि के कर्म भी हैं। तुम कहते हो अगर आत्मज्ञानी होगा तो इस इस तरीके के कर्म करेगा और इस इस तरीके के कर्म नहीं करेगा। तो तुम एक नहीं दो तरह से धोखा खाते हो भाई। एक तुम धोखा ये खाते हो कि जो आत्मज्ञानी नहीं है उसको आत्मज्ञानी समझ लेते हो, क्योंकि आत्मज्ञान को लेके तुम्हारे पास मान्यता है, छवि है।
और दूसरा ये खाते हो कि जो आत्मज्ञानी है भी, उसको तुम उसके कर्म देख करके आत्मज्ञानी मानने से इनकार कर देते हो, क्योंकि तुम्हारे पास छवि बस आत्मज्ञानी व्यक्तित्व की नहीं है, तुम्हारे पास छवि आत्मज्ञानी के कर्मों की भी है। तुम कहते हो इसके ये जो कर्म है, ये हमारी लिस्ट में जो सैंक्शनड आत्मज्ञान के कर्म है उनमें से तो है नहीं, और तुम्हारे पास एक लिस्ट है, उस सूची में लिखा हुआ है अगर आत्मज्ञानी होगा तो ऐसा ऐसा करेगा, ये छह काम जरूर करेगा और ये छह काम बिल्कुल नहीं करेगा। अब होगा कोई आत्मज्ञानी, तुमने उसे उन जो निषिद्ध प्रतिबंधित छह काम है उसमें से कोई करते हुए देख लिया, तुम कहोगे ये नहीं आत्मज्ञानी। दोनों ओर से मारे जाते हो, क्योंकि दोनों ही ओर कुछ समझते नहीं हो, बस दिमाग में छवि भर है।
प्रणाम आचार्य जी। आचार्य जी, मैं आपको चार साल, चार, साढ़े चार साल से सुन रहा हूँ। ऋषिकेश के बाद से तीन चार कैंप, ऋषिकेश के बाद से मेरे साथ छठा सातवां कैंप है। बट मैं क्या हर बार मैं एक चीज़ में फंस जाता हूँ जाकर कि जब आप बोलते हो कि जब हम समझते हैं कि आत्मा अज्ञेय है और कोई भी चीज़ आप बोलते हो कि अजन्मा है या जो भी कुछ है, तो वो भी तो हमें कहीं ना कहीं मानना पड़ता है। लेकिन इस चीज़ को मैंने परखने की कोशिश की कि जब जैसे ठीक है अज्ञेय है तो चलो जान के देखते हैं कि क्या मन बुद्धि के परे कुछ है भी कि अज्ञेय बार बार आ रहा है। तो पहुँचते हैं कहीं पे जहाँ पे जाके पूरा समाप्त हो जाता है मामला। तो फिर लगता है कि कहीं जाके हम इसलिए नहीं समझ पा रहे क्योंकि जिसको हम समझना चाह रहे हैं वो हमसे नहीं है, हम उससे हैं, या कुछ इस तरीके से, क्योंकि हम जान नहीं पा रहे हैं उसको। क्योंकि अभी आपने सब स्टार्टिंग में बात कर रहे थे कि अंधविश्वास या जो भी चीज़ है वो सॉरी कि हम ही सूरज चला रहे हैं, चांद चला रहे हैं, ठीक है हम चला रहे हैं, लेकिन इतने सारे फल पैदा हो रहे हैं रोज़, इतनी फसल, लेकिन हमारे कंट्रोल में तो कुछ भी नहीं, हम तो एक आम भी नहीं पका सकते, हम तो एक पत्ता भी नहीं तोड़ सकते, तो हमारे कंट्रोल में कैसे है? तो मतलब हम तो कुछ भी नहीं है ना फिर तो।
इसीलिए आत्मा को अज्ञेय ही नहीं कहा, अप्रमेय भी कहा। अप्रमेय माने उसका कोई प्रमाण नहीं हो सकता। ठीक है, क्यों कहा उसका कोई प्रमाण नहीं हो सकता? फिर वापस जाओ कि वेदांत का मूल प्रश्न क्या होता है, किसके लिए? आपके लिए उसका कोई प्रमाण नहीं हो सकता। आप वो हो जाओ तो आप स्वयं प्रमाण है, आप हो गए तो आपकी हस्ती प्रमाण है उसका, पर आप वो नहीं हुए तो आपको कोई प्रमाण दे नहीं सकता, वो आपके लिए अप्रमेय ही रहेगी। वो होकर ही उसको जाना जा सकता है, अन्यथा उसका कोई प्रमाण नहीं है। प्रमाण मांगने वाला कौन है? अहंकार। प्रमाण वो मांग किसका रहा है? आत्मा का। अहंकार और आत्मा माने दो बिल्कुल अलग चीजें। आत्मा वो जो अहंकार नहीं है, अहंकार वो जो अभी तक आत्मा होने से बचता रहा है।
रात को मैं सूरज का प्रमाण कैसे दूं, बताओ। घनी काली आधी रात अमावस की मुझसे कहती है मुझे सूरज का प्रमाण दो, मुझे सूरज का आज तक कोई अनुभव नहीं हुआ। और रात की बात बिल्कुल ठीक है, रात को आज तक सूरज का कोई अनुभव नहीं हुआ। हुआ आज तक? क्या रात को सूरज का अनुभव हो सकता है? नहीं हुआ। आप रात को सूरज का अनुभव देने की कोशिश करेंगे तो क्या हो जाएगा? आप जिसको अनुभव देना चाह रहे हो बचेगा ही नहीं अनुभव लेने के लिए ना। रात को आपने सूरज का अनुभव दे दिया तो रात बची कहां? यह समस्या है। इस कारण अहंकार के लिए आत्मा को अप्रमेय कहा गया है। तुम्हें नहीं मिलेगा बच्चे प्रमाण, तुम जो हो तुम्हें वही बने बने आत्मा का प्रमाण नहीं मिलेगा। तो तुम कोशिश भी मत करो, तुम कोशिश करो अपने भीतर जाने की, अपने भीतर जाने की मतलब अपनी जिंदगी को देखने की, अपने कर्मों को देखने की, अपने संबंधों को, कामनाओं को देखने की। वो तुम कर लो, वो तुम्हारे बूते की बात है। जो तुम्हारे बूते की बात नहीं उसका प्रयास मत करो। तुम्हें रात होते हुए सूरज का प्रकाश का प्रमाण नहीं मिल सकता। अच्छा, प्रमाण नहीं मिल सकता तो कैसे पता वो है भी? जो हो गए हैं उनकी हस्ती प्रमाण होती है, जो हो गए हैं उनकी हस्ती प्रमाण होती है। इसीलिए ग्रंथों से ज्यादा गुरु को पूजा जाता है, इसीलिए गीता से ज्यादा कृष्ण को पूजा जाता है। आत्मा का प्रमाण क्या है? आत्मा का प्रमाण तो आत्मस्थ व्यक्ति ही है, और वो भी वो प्रमाण किसी छठे हुए अहंकारी को दिखाई नहीं देगा। वहां भी प्रश्न बचता है ना कि वो प्रमाण किसके लिए है? कृष्ण प्रमाण है आत्मा का। कृष्ण की आंखें, कृष्ण की बात, कृष्ण की बोली, व्यवहार, निर्णय, ये सब आत्मा का ही प्रमाण है। पर वो प्रमाण भी किसके लिए है? वो प्रमाण भी किसके लिए है? दुर्योधन के लिए। दुर्योधन को मिल गया प्रमाण कृष्ण को देखते ही कि यही आत्मा तो होती है। कृष्ण को देखते ही तुमको देखा तो ये ख्याल आया जिंदगी तो। दुर्योधन के साथ ऐसा कुछ हुआ था कि कृष्ण को देखा और एकदम समझ गए कि माया भ्रम है, आत्मा सत्य है? ऐसा हुआ था? वो तो उल्टा कर रहा था। कृष्ण गए थे संधि प्रस्ताव लेके, बोला बांधो बांधो इनको, चलो जालो कैद में डालो। अर्जुन को भी आधा ही प्रमाण मिला था कृष्ण को देख के। अर्जुन को भी लग रहा था पता नहीं है नहीं है, क्या कर रहे हैं, भड़का रहे हैं बस।
तो अहंकार को आत्मा का प्रमाण नहीं दिया जा सकता। ठीक? अहंकार अधिक से अधिक जिस दिन बन जाएगा आत्मा, उस दिन प्रमाण पा जाएगा। बस मजे की बात यह कि उस दिन उसे प्रमाण पाने की कोई उत्सुकता रहती नहीं है। जब तक नहीं बनाए आत्मा तब तक उसको उत्सुकता रहती है। उत्सुकता माने डर, उत्सुकता माने संशय। उसको लगता है कहीं ये मूर्ख ही तो नहीं बन रहा, आत्मा कुछ होती ही ना हो, फालतू मुझे ही कहा जा रहा है आत्मा आत्मा। कहीं पता करें पहले कहीं, हाँ भाई आत्मा है तो उधर कहीं, बोले वो बगल के मोहल्ले में एक रहता है, उसको पक्का सबूत मिला है कि होती है। कहीं कैसे मिला है? बोले उसको रात को आती है। और फिर वो क्या करता है? ये देख। तो ये जो आत्मा को जानने में आपकी उत्सुकता है, ये वास्तव में आत्मा के प्रति आपके संशय का ही द्योतक है। आत्मा को लेकर आप में बड़ा संदेह है, इसलिए आप में आत्मा को लेकर बड़ी उत्सुकता है। ये सुनने में अजीब बात लगेगी। सत्य के आग्रही की उत्सुकता आत्मा में नहीं होती वास्तव में। मैं कई बार बोलता हूं, उपनिषदों का प्रतिपाद्य विषय आत्मा नहीं है, माया है। सत्य की आग्रही की उत्सुकता सत्य में नहीं होती, माया में होती है। वो ये नहीं पूछता आत्मा है कि नहीं, प्रमाण दो कि है कि है। वो कहता है आत्मा हटाओ, मैंने शुरुआत करी है अपने दुख से। ये सारी बातचीत इसलिए हो रही है क्योंकि मैं झंझट में हूं। तो मैं शुरुआत सच से नहीं, शुरुआत झूठ से करूंगा। मैं जानना चाहता हूं यहां झूठ क्या-क्या बैठे हैं जिनके कारण मैं दुख में हूं। वो माया का अन्वेषण करता है और माया को जो जान जाता है वो स्वयं को सत्य में पाता है। सत्य तक पहुंचने का कोई रास्ता नहीं है माया के अलावा। माया नहीं आपको घेर रखा है बाहर से भी भीतर से। माया को ही जानिए, यही सत्य की ओर आपका प्रयास होगा। बैठे बैठे अपनी कुर्सी पर कहेंगे आत्मा का प्रमाण लाओ, कोई प्रमाण नहीं। ऋषि लोग पहले ही बोल गए अप्रमेय, बेटा कोशिश भी मत करना, कुछ नहीं मिलेगा। और अगर मिल गया तो और खतरनाक बात है, क्योंकि मिला तो वही वाला प्रमाण मिलेगा, करके दिखाइए। फलाने पे उतरी है आत्मा और वो झूम रहा है। हम्म, एक त्रासदी होती है कि चाह रहे थे आत्मा का प्रमाण मिले, मिली नहीं। और एक दुर्घटना होती है कि किसी को प्रमाण मिल गया और ऐसे घूम रहे हैं, वो बताएंगे कि I have proof of the soul. वहां बड़ी कतारें लगती हैं, प्रूफ ऑफ द सोल. जिसको यह तक नहीं पता कि सोल माने आत्मा नहीं होता, वो आत्मा का प्रमाण देने निकला है।
हमें उत्सुकता किसमें रखनी है? सच में नहीं, झूठ में। सच नहीं पकड़ में आएगा, आप दौड़ लगाइए झूठ को पकड़ने के लिए। सच पकड़ में नहीं आएगा, आप तो झूठ को पकड़िए, मजा आता है। अपने ही झूठ को पकड़ने में बड़ा मजा आता है, आता है ना? Catch your own thief red handed, that too in the moment of the theft with his pants down. ठीक तब जब वो चोरी करने जा रहा है उसी वक्त पीछे से दबोच लीजिए, बेटा इधर देखो, और उसकी शक्ल बिल्कुल आपकी शक्ल जैसी होगी। बाद में भी पकड़ने में बहुत मजा नहीं कि उसने कर ली चोरी, वारदात हो गई, फिर जाके पीछे सायरन बजा रहे हैं, क्या रखा है, जैसे भारतीय पुलिस फिल्मों में नहीं। ठीक जब हो रही है चोरी तब धर दबोचिए। हाँ, क्या क्या करने जा रहे थे, ये सब जो पूरी बातचीत चल रही थी उसमें छुपा हुआ इरादा क्या था, बताना जरा। बहुत मजा आएगा आपको अपने ही छुपे हुए इरादे उद्घाटित करने में। हमारे ऊपरी इरादे दूसरे होते हैं, नीचे नीचे खेल बिल्कुल अलग। यही है सत्याग्रह, झूठ को पकड़ना ही सत्याग्रह है।
भगवान श्री प्रणाम। अभी जो चर्चा चल रही थी ईश्वर वाले में तो उसमें जो अहम वृत्ति है वो कर्तृत्व वृत्ति भी एक ही चीज़ है। वो डिकोड हो रही है कर्म में, उसके लिए चाहिए समय। तो कृष्णमूर्ति साहब में पढ़ रहा था तो कह रहे थे फिजिकल समय जो है उसको तो आवश्यकता है बाहर का, एक साइकोलॉजिकल समय है। ये समय वही समय है कि मैं इस ये अटक रहा है मेरे।
साइकोलॉजिकल समय में वो अभिव्यक्त होती है विचार बनके, और क्रोनोलॉजिकल समय में वो अभिव्यक्त होती है कर्म बनके। विचार भी कर्म ही है। सूक्ष्म कर्म को विचार कहते हैं और स्थूल विचार को कर्म कहते हैं। एक ही बात।